नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Airlift मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Airlift फिल्म। Airlift एक 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की Drama Thriller फिल्म है, जिसका निर्देशन राजा कृष्ण मेनन ने किया है, जिसमें Akshay Kumar और Nimrat Kaur ने अभिनय किया है, जो रंजीत कात्याल कुमार द्वारा अभिनीत का अनुसरण करता है, जो कुवैत आधारित व्यवसायी है, क्योंकि वह कुवैत में रहने वाले भारतीयों की निकासी करता है। सद्दाम हुसैन के इराक द्वारा कुवैत पर आक्रमण, जो खाड़ी युद्ध की शुरुआत का कारण बना। फिल्म का निर्माण Abundantia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hari Om entertainment द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। 320 मिलियन के कुल बजट पर टी सीरीज और वायकॉम 18 मोशन पिक्चर्स। कथानक कुवैत के एक मलयाली व्यवसायी मथुनी मैथ्यूज की वास्तविक जीवन की कहानी से लिया गया है। निर्देशक राजा कृष्ण मेनन द्वारा लिखित राजा कृष्ण मेनन, सुरेश नायर, राहुल नांगिया, निरितेश शाह द्वारा निर्मित निखिल आडवाणी, मोनिशा आडवाणी, अरुणा भाटिया, भूषण कुमार, गौरव नंदा, कृष्ण कुमार, विक्रम मल्होत्रा अभिनीत Akshay Kumar, Nimrat Kaur. छायांकन प्रिया सेठ द्वारा संपादित हेमंती सरकार। संगीत दिया है गाने अमान अमाल मलिक, अंकित तिवारी, पृष्ठभूमि स्कोर अरिजीत दत्ता। उत्पादन कंपनियां Eminentia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hari Om entertainment, T series films, Viacom 18 motion pictures द्वारा वितरित Prateek entertainments India, V for you motion pictures international. Release की तारीख 21 जनवरी 2016, दुबई 22 जनवरी 2016, भारत। कार्यकारी समय 125 मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बजट 32 करोड़, बॉक्स ऑफिस 231 करोड़।
निर्देशक मेनन ने युद्ध की पूरी घटना और कुवैत में रहने वाले भारतीयों की दुर्दशा का अध्ययन करने के बाद पटकथा लिखी थी। फिर उन्होंने मैथनी मैथ्यूज पर आधारित चरित्र की भूमिका के लिए Akshay Kumar से संपर्क किया। उन्होंने हरिओम एंटरटेनमेंट के अपने बैनर के तहत अभिनय और निर्माण करने के लिए सहमति व्यक्त की। कुमार ने बताया कि उनका अस्सी परसेंट लाभ हिस्सा है। फिल्म के बजट में शामिल होगा और वह फीस नहीं लेंगे। फिल्मांकन फरवरी 2015 में शुरू हुआ। फिल्म का पहला शेड्यूल रास अल खैमा में अल हमरा पैलेस बीच रिजॉर्ट में कथित तौर पर शूट किया गया था। 1990 के दौरान कुवैत को चित्रित करने के लिए सेट को फिर से बनाया गया था। फिल्म की शूटिंग उज्जैन, भुज और राजस्थान सहित कई स्थानों पर की गई थी। कुमार ने फिल्म को बढ़ावा देने के लिए उड़ान कंपनी एयर इंडिया के साथ सहयोग किया, जिसका युद्ध के दौरान रिकॉर्ड तोड़ संख्या में भारतीयों को निकालने में बड़ा योगदान था। 22 जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस सप्ताहांत के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। बाईस जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। उन्नीस सौ नब्बे में भारतीय प्रवासी रंजीत कात्याल Akshay Kumar एक सफल कुवैत आधारित व्यवसायी है जो कुवैत सिटी और बगदाद में अधिकारियों के साथ बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और अपनी पत्नी अमृता Nimrat Kaur, उनकी बेटी सिमू के साथ एक खुशहाल घर बनाता है। वह खुद को कुवैती कहता है और अक्सर भारतीयों के प्रति उपहास करता है।
पार्टी करने की एक रात के बाद रंजीत अपने दोस्त के एक फ़ोन कॉल से जाग गया और उसे खबर मिली कि इराक और कुवैत के बीच बातचीत विफल हो गई है और इराकी सैनिकों ने कुवैत पर आक्रमण कर दिया है। अगली सुबह रंजीत को पता चलता है कि कुवैत सिटी पर अब इराकी सेना का कब्जा है। रंजीत और नायर उनके ड्राइवर बाहर जाते हैं और अपने परिवार को लेने और कुवैत छोड़ने के प्रयास में भारतीय दूतावास जाते हैं। उन्हें इराकी सैनिकों द्वारा एक चौकी पर रोक दिया जाता है और असमंजस्य के बीच नायर को गोली मार दी जाती है। एक हैरान रंजीत को फिर अमीर के महल में ले जाया जाता है, जहां उनकी मुलाकात इराकी रिपब्लिकन गार्ड के अधिकारी मेजर खलाफ बिन जायद Inaamulhaq, जो बताता है कि वह वही था जिसने पहले चेक पॉइंट तक खींच लिया था और रंजीत को नुकसान होने से रोका था। मेजर खलाफ, जो रणजीत की इराक यात्रा से जानता है, उसे डांटता है, लेकिन सैनिकों से रणजीत और उसके परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए अपनी व्यक्तिगत मित्रता बढ़ाता है। वहाँ से रंजीत भारतीय दूतावास जाता है, जहाँ उसे पता चलता है कि कुवैती सरकार निर्वासन में भाग गई है। कुवैत में लगभग एक सौ सत्तर हज़ार भारतीय शरणार्थी के रूप में फंसे हुए हैं। इराकी सेना कुवैत के माध्यम से आगे बढ़ना जारी रखती है और रंजीत की हवेली पर इराकी सैनिकों द्वारा छापा मारा जाता है, लेकिन उसकी पत्नी और बच्चे अपने कार्यालय से भागने का प्रबंधन करते हैं। रंजीत ने अपने दोस्तों को एक साथ काम करने के लिए मना लिया और उन्होंने मेजर खलाफ की अनुमति से लगभग 500 भारतीयों के लिए एक अस्थायी शिविर स्थापित किया। अमृता ने रंजीत से अपने ही परिवार को निकालने के लिए अपने लाभ का उपयोग करने का आग्रह किया, लेकिन रंजीत, जो आमतौर पर सिर्फ अपने लिए देखता था, का हृदय परिवर्तित परिवर्तन होता परिवर्तन प्रतीत होता है। वह रहने और अन्य भारतीयों को कुवैत छोड़ने में मदद करने का फैसला करता है। रंजीत को पता चलता है कि कुवैत में भारतीय दूतावास को खाली कर दिया गया है और नई दिल्ली में भारतीय विदेश मंत्रालय को फ़ोन करता है, जहां वह संयुक्त सचिव संजीव जोली संजीव कोहली Kumud Mishra के पास पहुंचता है और निकासी के लिए व्यवस्था करने के लिए कहता है। बाद में शिविर को इराकी सैनिकों द्वारा लूट लिया गया और कुछ शरणार्थियों को परेशान किया गया। रंजीत मेजर खलाफ के पास जाता है और उससे इस बारे में बात करता है, जिसके लिए मेजर ने अपनी माफ़ी मांगी और यह भी खुलासा किया कि राष्ट्रपति सद्दाम ने पहले ही भारतीयों को कुवैत छोड़ने की अनुमति दे दी है, लेकिन समस्या यह है कि उनके पास ऐसा करने का कोई रास्ता नहीं है। रंजीत कुवैत से सुरक्षित बाहर निकलने के लिए बातचीत करने की कोशिश करने के लिए बगदाद जाता है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एकमात्र शेष विकल्प इराकी विदेश मंत्री तारिक अजीज़ सहायक सिद्ध होता है। वह खुलासा करता है कि एक भारतीय व्यापारी जहाज़ विभिन्न आपूर्तियों के साथ इराक पहुंचने वाला है और भारतीय शरणार्थियों को जहाज़ पर जाने की अनुमति देता है। हालांकि बाद में रंजीत को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध की खबर मिली और।
और जहाज़ों को इराक में प्रवेश करने या छोड़ने से रोक दिया गया, प्रभावी रूप से बाहर निकलने की उनकी उम्मीदों को कुचल दिया। इस बीच कोहली कुछ सोचता है, लेकिन जब उनके माता पिता उनके पिता अरुण बाली भारत के विभाजन के दौरान उनकी दुख की कहानी सुनाते हैं तो कोहली सक्रिय रूप से रंजीत की मदद करने के लिए प्रेरित होते हैं। वह कुवैत में एक सौ सत्तर हज़ार भारतीयों की निकासी का नेतृत्व करने के लिए राष्ट्रीय एयरलाइन एयर इंडिया से संपर्क करता है और अम्मान जॉर्डन में भारतीय दूतावास प्राप्त करता है। परमिट जारी करने के लिए। जैसे ही भारतीय कुवैत छोड़ते हैं, रंजीत एक और चौकी पर आता है जहां उसका सामना शत्रुतापूर्ण इराकी सैनिकों से होता है जो पासपोर्ट या आईडी के अभाव में अमृता को मारने की धमकी देते हैं। रंजीत और सैनिकों के बीच झड़प हो जाती है, जिसके बाद रंजीत के काफिले के लोग आगे आते हैं और इराकी सैनिकों को पर भारी पड़ते हैं। रंजीत उन्हें रहने देता है और काफिला गुजर जाता है। वे जॉर्डन पहुंचते हैं, जहां एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस के विमान आते हैं, शरणार्थियों को वापस भारत भेजेंगे। भारतीय रंजीत को सलाम करते हैं क्योंकि वे उन विमानों में सवार होते हैं जो उन्हें घर ले जाएंगे। हालांकि रंजीत भारतीयों के प्रति अपने रवैये के लिए दोषी महसूस करने लगता है। क्योंकि वह भारतीय तिरंगे को देखता है। फिल्म रंजीत के संकेत के साथ समाप्त होती है कि वह हमेशा मानता था कि भारत ने कभी भी अपने नागरिकों के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन देश द्वारा बचाए जाने के बाद उसने अब और बहुत से भारतीयों ने त्याग दिया था। वह भविष्य में फिर कभी ऐसा नहीं कह सकता। फेंकना रंजीत कात्याल के रूप में Akshay Kumar, मैथुनी मैथ्यूज पर आधारित में मैरी मैथ्यूज पर आधारित अमृता कात्याल के रूप में Nimrat Kaur, मेजर खलफ बिन जायद के रूप में इनाम Inaamulhaq, अमृतपाल के रूप में Avtar Gill, तस्नीम के रूप में Feryna Wazheir, Purab Kohli इब्राहिम दुरानी के रूप में, जॉर्ज कुट्टी के रूप में Prakash Belawadi, ब्रज के रूप में Pawan Chopra, कुवैत में भारतीय राजदूत जॉर्ज कुट्टी की पत्नी दीप्ति जयराजन के रूप में Lena, Kumud Mishra विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव संजीव कोहली के रूप में बाऊजी कोहली के पिता के रूप में अरुण बाली कुरियन के रूप में Ninad Kamat, Nissar Khan अशोक के रूप में Kaizaad Kotwal, बहराम पूनावाला के रूप में मेहर पूनावाला के रूप में Gunjan Malhotra, सुरेंद्र पाल विदेश मंत्री संजय भाटिया अम्मान ने भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में।
राजेश जैस इराक में भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में, रीता के रूप में, जेनिफर मिस्त्री बंसीवाल अमृता की घरेलू सहायिका, परवीन कौर अशोक की पत्नी और अमृता कात्याल की दोस्त के रूप में, प्रीति के रूप में Pooja Nair. गीत संगीत विमान सेवा द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम अमाल मलिक और अंकित तिवारी मुक्त 24 दिसंबर 2015। Studio T T Series studio शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक लंबाई बाईस सोलह भाषा Hindi label T Series Airlift के लिए साउंड ट्रैक अमाल मलिक द्वारा रचित था। केवल एक गीत दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत नोट किया गया और गीत कुमार द्वारा लिखे गए थे। पहला गाना सोच ना सके सत्रह दिसंबर 2015 को टी सीरीज़ के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर जारी किया गया था। पूर्ण साउंड ट्रैक एल्बम जिसमें पांच गाने शामिल हैं 24 दिसंबर 2015 को जारी किया गया था। संगीत अधिकार टी सीरीज़ द्वारा अधिकृत किए गए हैं। गीत दिल चीज़ तुझे दे दी काफ़ी हद तक अल्जीरियाई गायक खालिद के 1990 के दशक के हिट गीत दीदी से प्रेरित है। गाने की प्रेरणा न्यूज़ अट्ठारह ने दी है। गाना गाना नंबर एक सोच ना सके इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह, तुलसी कुमार, अमाल मलिक हैं। गाना नंबर दो दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत इस गाने के गायकार अंकित तिवारी और अरिजीत सिंह हैं। गाना नंबर तीन मेरा ना चन्नू इस गाने के गायकार ब्रजेश शांडिल्य, दिव्या कुमार और अमाल मलिक हैं। गाना नंबर चार तू भला जिस इस गाने को के के ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर पाँच सोच ना सके एकल संस्करण इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह हैं। दोस्तों हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आपको बता दें कि आज हम आपको Airlift मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाली सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Airlift फिल्म Airlift एक 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की Drama Thriller फिल्म है, जिसका निर्देशन राजा कृष्ण मेनन ने किया है, जिसमें Akshay Kumar और Nimrat Kaur ने अभिनय किया है, जो रंजीत कात्याल कुमार द्वारा अभिनीत का अनुसरण करता है, जो कुवैत आधारित व्यवसायी है, क्योंकि वह कुवैत में रहने वाले भारतीयों की निकासी करता है।
सद्दाम हुसैन के इराक द्वारा कुवैत पर आक्रमण, जो खाड़ी युद्ध की शुरुआत का कारण बना। फिल्म का निर्माण Abundantia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hari Om entertainment द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। 320 मिलियन के कुल बजट पर टी सीरीज़ और वायकॉम 18 मोशन पिक्चर्स। कथानक कुवैत के एक मलयाली व्यवसायी मथुनी मैथ्यूज की वास्तविक जीवन की कहानी से लिया गया है। निर्देशक राजा कृष्ण मेनन द्वारा लिखित राजा कृष्ण मेनन, सुरेश नायर, राहुल नांगिया, निरितेश शाह द्वारा निर्मित निखिल आडवाणी, मोनिशा आडवाणी, अरुणा भाटिया, भूषण कुमार, गौरव नंदा, कृष्ण कुमार, विक्रम मल्होत्रा, अभिनीत Akshay Kumar, Nimrat Kaur. छायांकन प्रिया सेठ द्वारा संपादित हेमंती सरकार। संगीत दिया है गाने अमान अमाल मलिक, अंकित तिवारी, पृष्ठभूमि स्कोर अरिजीत दत्ता। उत्पादन कंपनियाँ Eminentia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hari Om entertainment, T series films, Viacom अट्ठारह मोशन पिक्चर्स द्वारा वितरित Prateek entertainments India, V for you motion pictures international. Release की तारीख इक्कीस जनवरी 2016, दुबई 22 जनवरी 2016, भारत। कार्यकारी समय 125 मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बजट बत्तीस करोड़, बॉक्स ऑफिस दो सौ इकतीस करोड़। निर्देशक मेनन ने युद्ध की पूरी घटना और कुवैत में रहने वाले भारतीयों की दुर्दशा का अध्ययन करने के बाद पटकथा लिखी थी। फिर उन्होंने मैथुनी मैथ्यूज पर आधारित चरित्र की भूमिका के लिए Akshay Kumar से संपर्क किया। उन्होंने हरिओम एंटरटेनमेंट के अपने बैनर के तहत अभिनय और निर्माण करने के लिए सहमति व्यक्त की। कुमार ने बताया कि उनका अस्सी परसेंट लाभ हिस्सा है। फिल्म के बजट में शामिल होगा और वह फीस नहीं लेंगे। फिल्मांकन फरवरी 2015 में शुरू हुआ। फिल्म का पहला शेड्यूल रास अल खैमा में Al Hamra palace beach resort में कथित तौर पर शूट किया गया था। 1990 के दौरान कुवैत को चित्रित करने के लिए सेट को फिर से बनाया गया था। फिल्म की शूटिंग उज्जैन, भुज और राजस्थान सहित कई स्थानों पर की गई थी। कुमार ने फिल्म को बढ़ावा देने के लिए उड़ान कंपनी एयर इंडिया के साथ सहयोग किया, जिसका युद्ध के दौरान रिकॉर्ड तोड़ संख्या में भारतीयों को निकालने में बड़ा योगदान था। 22 जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस सप्ताहांत के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी Airlift ने वैश्विक बाज़ारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। बाईस जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाज़ारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। उन्नीस सौ नब्बे में भारतीय प्रवासी रंजीत कात्याल Akshay Kumar एक सफल कुवैत आधारित व्यवसायी है जो कुवैत सिटी और बगदाद में अधिकारियों के साथ बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और अपनी पत्नी अमृता Nimrat Kaur उनकी बेटी सिमू के साथ एक खुशहाल घर बनाता है। वह खुद को कुवैती कहता है और अक्सर भारतीयों के प्रति उपहास करता है। पार्टी करने की एक रात के बाद रंजीत अपने दोस्त के एक फ़ोन कॉल से जाग गया और उसे खबर मिली कि इराक और कुवैत के बीच बातचीत विफल हो गई है और इराकी सैनिकों ने कुवैत पर आक्रमण कर दिया है। अगली सुबह रंजीत को पता चलता है कि कुवैत सिटी पर अब इराकी सेना का कब्जा है। रंजीत और नायर उनके ड्राइवर बाहर जाते हैं और अपने परिवार को लेने और कुवैत छोड़ने के प्रयास में भारतीय दूतावास जाते हैं। उन्हें इराकी सैनिकों द्वारा एक चौकी पर रोक दिया जाता है और असमंजस के बीच नायर को गोली मार दी जाती है। एक हैरान रंजीत को फिर अमीर के महल में ले जाया जाता है, जहां उनकी मुलाकात इराकी रिपब्लिकन गार्ड के अधिकारी मेजर खलाफ बिन जायद Inaamulhaq, जो बताता है कि वह वही था जिसने पहले चेक पॉइंट तक खींच लिया था और रंजीत को नुकसान होने से रोका था। मेजर खलफ, जो रणजीत की इराक यात्रा से जानता है, उसे डांटता है, लेकिन सैनिकों से रणजीत और उसके परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए अपनी व्यक्तिगत मित्रता बढ़ाता है। वहां से रंजीत भारतीय दूतावास जाता है, जहां उसे पता चलता है कि कुवैती सरकार निर्वासन में भाग गई है। कुवैत में लगभग एक सौ सत्तर हज़ार भारतीय अब शरणार्थी के रूप में फंसे हुए हैं। इराकी।
सेना कुवैत के माध्यम से आगे बढ़ना जारी रखती है और रंजीत की हवेली पर इराकी सैनिकों द्वारा छापा मारा जाता है, लेकिन उसकी पत्नी और बच्चे अपने कार्यालय से भागने का प्रबंधन करते हैं। रंजीत ने अपने दोस्तों को एक साथ काम करने के लिए मना लिया और उन्होंने मेजर खलाफ की अनुमति से लगभग 500 भारतीयों के लिए एक अस्थायी शिविर स्थापित किया। अमृता ने रंजीत से अपने ही परिवार को निकालने के लिए अपने लाभ का उपयोग करने का आग्रह किया, लेकिन रंजीत, जो आमतौर पर सिर्फ अपने लिए देखता था, का हृदय परिवर्तित परिवर्तन होता परिवर्तन प्रतीत होता है। वह रहने और अन्य भारतीयों को कुवैत छोड़ने में मदद करने का फैसला करता है। रंजीत को पता चलता है कि कुवैत में भारतीय दूतावास को खाली कर दिया गया है और नई दिल्ली में भारतीय विदेश मंत्रालय को फ़ोन करता है, जहां वह संयुक्त सचिव संजीव जोली संजीव कोहली Kumud Mishra के पास पहुंचता है और निकासी के लिए व्यवस्था करने के लिए कहता है। बाद में शिविर को इराकी सैनिकों द्वारा लूट लिया गया और कुछ शरणार्थियों को परेशान किया गया। रंजीत मेजर खलाफ के पास जाता है और उससे इस बारे में बात करता है, जिसके लिए मेजर ने अपनी माफ़ी मांगी और यह भी खुलासा किया कि राष्ट्रपति सद्दाम ने पहले ही भारतीयों को कुवैत छोड़ने की अनुमति दे दी है, लेकिन समस्या यह है कि उनके पास ऐसा करने का कोई रास्ता नहीं है। रंजीत कुवैत से सुरक्षित बाहर निकलने के लिए बातचीत करने की कोशिश करने के लिए बगदाद जाता है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एकमात्र शेष विकल्प इराकी विदेश मंत्री तारिक अजीज़ सहायक सिद्ध होता है। वह खुलासा करता है कि एक भारतीय व्यापारी जहाज़ विभिन्न आपूर्तियों के साथ इराक पहुंचने वाला है और भारतीय शरणार्थियों को जहाज़ पर जाने की अनुमति देता है। हालांकि बाद में रंजीत को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध की खबर मिली और और जहाज़ों को इराक में प्रवेश करने या छोड़ने से रोक दिया गया, प्रभावी रूप से बाहर निकलने की उनकी उम्मीदों को कुचल दिया। इस बीच कोहली कुछ सुस्त है, लेकिन जब उनके माता पिता उनके पिता अरुण बाली भारत के विभाजन के दौरान उनकी दुख की कहानी सुनाते हैं तो कोहली सक्रिय रूप से रंजीत की मदद करने के लिए प्रेरित होते हैं। वह कुवैत में एक सौ सत्तर हज़ार भारतीयों की निकासी का नेतृत्व करने के लिए राष्ट्रीय एयरलाइन एयर इंडिया से संपर्क करता है और अम्मान, जॉर्डन में भारतीय दूतावास प्राप्त करता है। परमिट जारी करने के लिए। जैसे ही भारतीय कुवैत छोड़ते हैं, रंजीत एक और चौकी पर आता है, जहां उसका सामना शत्रुतापूर्ण इराकी सैनिकों से होता है, जो पासपोर्ट या आईडी के अभाव में अमृता को मारने की धमकी देते हैं। रंजीत और सैनिकों के बीच झड़प हो जाती है, जिसके बाद रंजीत के काफिले के लोग आगे आते हैं और इराकी सैनिकों को पर भारी पड़ते हैं। रंजीत उन्हें रहने देता है और काफिला गुजर जाता है।
वे जॉर्डन पहुंचते हैं, जहां एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस के विमान आते हैं, शरणार्थियों को वापस भारत भेजेंगे। भारतीय रंजीत को सलाम करते हैं क्योंकि वे उन विमानों में सवार होते हैं जो उन्हें घर ले जाएंगे। हालांकि रंजीत भारतीयों के प्रति अपने रवैये के लिए दोषी महसूस करने लगता है। क्योंकि वह भारतीय तिरंगे को देखता है। फिल्म रंजीत के संकेत के साथ समाप्त होती है कि वह हमेशा मानता था कि भारत ने कभी भी अपने नागरिकों के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन देश द्वारा बचाए जाने के बाद उसने अब और बहुत से भारतीयों ने त्याग दिया था। वह भविष्य में फिर कभी ऐसा नहीं कह सकता। फेंकना रंजीत कात्याल के रूप में Akshay Kumar, मैथुनी मैथ्यूज पर आधारित में मैरी मैथ्यूज पर आधारित अमृता कात्याल के रूप में Nimrat Kaur, मेजर खलफ बिन जायद के रूप में इनाम Inaamulhaq, अमृतपाल के रूप में Avtar Gill, तस्नीम के रूप में Feryna Wazheir, Purab Kohli इब्राहिम दुरानी के रूप में, जॉर्ज कुट्टी के रूप में Prakash Belawadi, ब्रज के रूप में Pawan Chopra, कुवैत में भारतीय राजदूत जॉर्ज कुट्टी की पत्नी दीप्ति जयराजन के रूप में Lena, Kumud Mishra विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव संजीव कोहली के रूप में बाऊजी कोहली के पिता के रूप में अरुण बाली कुरियन के रूप में Ninad Kamat, Nissar Khan अशोक के रूप में Kaizaad Kotwal, बहराम पूनावाला के रूप में मेहर पूनावाला के रूप में Gunjan Malhotra, सुरेंद्र पाल विदेश मंत्री संजय भाटिया अम्मान ने भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में राजेश जैस इराक में भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में रीता के रूप में जेनिफर मिस्त्री बंसीवाल अमृता की घरेलू सहायिका परवीन कौर अशोक की पत्नी और अमृता कात्याल की दोस्त के रूप में प्रीति के रूप में Pooja Nair. गीत संगीत विमान सेवा द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम अमान मलिक और अंकित तिवारी मुक्त चौबीस दिसंबर 2015। Studio T T Series studio शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक लंबाई बाईस सोलह भाषा Hindi label T Series Airlift के लिए साउंड ट्रैक अमाल मलिक द्वारा रचित था। केवल एक गीत दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत नोट किया गया और गीत कुमार द्वारा लिखे गए थे। पहला गाना सोच ना सके सत्रह दिसंबर 2015 को टी सीरीज़ के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर जारी किया गया था। पूर्ण साउंड ट्रैक एल्बम जिसमें पांच गाने शामिल हैं चौबीस दिसंबर 2015 को जारी किया गया था। संगीत अधिकार टी सीरीज़ द्वारा अधिकृत किए गए हैं। गीत दिल चीज़ तुझे दे दी काफ़ी हद तक अल्जीरियाई गायक खालिद के 1990 के दशक के हिट गीत दीदी से प्रेरित है। गाने की प्रेरणा न्यूज़ अट्ठारह ने दी है। गाना गाना नंबर एक, सोच ना सके। इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह, तुलसी कुमार, अमाल मलिक हैं। गाना नंबर दो, दिल चीज़ तुझे दे दी, अंकित तिवारी द्वारा संगीत। इस गाने के गायकार अंकित तिवारी और अरिजीत सिंह हैं। गाना नंबर तीन, मेरा नाचन नू। इस गाने के गायकार ब्रजेश शांडिल्य, दिव्या कुमार और अमाल मलिक हैं। गाना नंबर चार, तू भला जिस। इस गाने को के के ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर पाँच, सोच ना सके एकल संस्करण। इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Airlift मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाली सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Airlift फिल्म। Airlift एक 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की Drama Thriller फिल्म है, जिसका निर्देशन राजा कृष्ण मेनन ने किया है, जिसमें Akshay Kumar और Nimrat Kaur ने अभिनय किया है, जो रंजीत कात्याल कुमार द्वारा अभिनीत का अनुसरण करता है, जो कुवैत आधारित व्यवसायी है, क्योंकि वह कुवैत में रहने वाले भारतीयों की निकासी करता है। सद्दाम हुसैन के इराक द्वारा कुवैत पर आक्रमण, जो खाड़ी युद्ध की शुरुआत का कारण बना। फिल्म का निर्माण Abundantia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hariom entertainment द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। 320 मिलियन के कुल बजट पर टी सीरीज और वायकॉम 18 मोशन पिक्चर्स। कथानक कुवैत के एक मलयाली व्यवसायी मथुनी मैथ्यूज की वास्तविक जीवन की कहानी से लिया गया है। निर्देशक राजा कृष्ण मेनन द्वारा लिखित राजा कृष्ण मेनन, सुरेश नायर, राहुल नांगिया, निरितेश शाह द्वारा निर्मित निखिल आडवाणी, मोनिशा आडवाणी, अरुणा भाटिया, भूषण कुमार, गौरव नंदा, कृष्ण कुमार, विक्रम मल्होत्रा, अभिनीत Akshay Kumar, Nimrat Kaur. छायांकन प्रिया सेठ द्वारा संपादित हेमंती सरकार। संगीत दिया है गाने अमान अमाल मलिक, अंकित तिवारी, पृष्ठभूमि स्कोर अरिजीत दत्ता।
उत्पादन कंपनियाँ Eminentia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hariom entertainment, T series films, Viacom अट्ठारह मोशन पिक्चर्स द्वारा वितरित Prateek entertainments India, V for you motion pictures international. Release की तारीख इक्कीस जनवरी 2016, दुबई 22 जनवरी 2016, भारत। कार्यकारी समय 125 मिनट। देश भारत। भाषा हिंदी। बजट बत्तीस करोड़। बॉक्स ऑफिस दो सौ इकतीस करोड़। निर्देशक मेनन ने युद्ध की पूरी घटना और कुवैत में रहने वाले भारतीयों की दुर्दशा का अध्ययन करने के बाद पटकथा लिखी थी। फिर उन्होंने मैथनी मैथ्यूज पर आधारित चरित्र की भूमिका के लिए Akshay Kumar से संपर्क किया। उन्होंने हरिओम एंटरटेनमेंट के अपने बैनर के तहत अभिनय और निर्माण करने के लिए सहमति व्यक्त की। कुमार ने बताया कि उनका 80 परसेंट लाभ हिस्सा है। फिल्म के बजट में शामिल होगा और वह फीस नहीं लेंगे। फिल्मांकन फरवरी 2015 में शुरू हुआ। फिल्म का पहला शेड्यूल रास अल खैमा में Al Hamra palace beach resort में कथित तौर पर शूट किया गया था। 1990 के दौरान कुवैत को चित्रित करने के लिए सेट को फिर से बनाया गया था। फिल्म की शूटिंग उज्जैन, भुज और राजस्थान सहित कई स्थानों पर की गई थी। कुमार ने फिल्म को बढ़ावा देने के लिए उड़ान कंपनी एयर इंडिया के साथ सहयोग किया, जिसका युद्ध के दौरान रिकॉर्ड तोड़ संख्या में भारतीयों को निकालने में बड़ा योगदान था। 22 जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस सप्ताहांत के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। बाईस जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है।
उन्नीस सौ नब्बे में भारतीय प्रवासी रंजीत कात्याल Akshay Kumar एक सफल कुवैत आधारित व्यवसायी है जो कुवैत सिटी और बगदाद में अधिकारियों के साथ बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और अपनी पत्नी अमृता Nimrat Kaur उनकी बेटी सिमू के साथ एक खुशहाल घर बनाता है। वह खुद को कुवैती कहता है और अक्सर भारतीयों के प्रति उपहास करता है। पार्टी करने की एक रात के बाद रंजीत अपने दोस्त के एक फ़ोन कॉल से जाग गया और उसे खबर मिली कि इराक और कुवैत के बीच बातचीत विफल हो गई है और इराकी सैनिकों ने कुवैत पर आक्रमण कर दिया है। अगली सुबह रंजीत को पता चलता है कि कुवैत सिटी पर अब इराकी सेना का कब्जा है। रंजीत और नायर उनके ड्राइवर बाहर जाते हैं और अपने परिवार को लेने और कुवैत छोड़ने के प्रयास में भारतीय दूतावास जाते हैं। उन्हें इराकी सैनिकों द्वारा एक चौकी पर रोक दिया जाता है और असमंजस के बीच नायर को गोली मार दी जाती है। एक हैरान रंजीत को फिर अमीर के महल में ले जाया जाता है, जहां उनकी मुलाकात इराकी रिपब्लिकन गार्ड के अधिकारी मेजर खलाफ बिन जायद Inaamulhaq, जो बताता है कि वह वही था जिसने पहले चेक पॉइंट तक खींच लिया था और रंजीत को नुकसान होने से रोका था। मेजर खलाफ, जो रणजीत की इराक यात्रा से जानता है, उसे डांटता है, लेकिन सैनिकों से रणजीत और उसके परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए अपनी व्यक्तिगत मित्रता बढ़ाता है। वहां से रंजीत भारतीय दूतावास जाता है, जहां उसे पता चलता है कि कुवैती सरकार निर्वासन में भाग गई है। कुवैत में लगभग एक सौ सत्तर हज़ार भारतीय अब शरणार्थी के रूप में फंसे हुए हैं। इराकी सेना कुवैत के माध्यम से आगे बढ़ना जारी रखती है और रंजीत की हवेली पर इराकी सैनिकों द्वारा छापा मारा जाता है, लेकिन उसकी पत्नी और बच्चे अपने कार्यालय से भागने का प्रबंधन करते हैं। रंजीत ने अपने दोस्तों को एक साथ काम करने के लिए मना लिया और उन्होंने मेजर खलाफ की अनुमति से लगभग 500 भारतीयों के लिए एक अस्थायी शिविर स्थापित किया। अमृता ने रंजीत से अपने ही परिवार को निकालने के लिए अपने लाभ का उपयोग करने का आग्रह किया, लेकिन रंजीत, जो आमतौर पर सिर्फ अपने लिए देखता था, का हृदय परिवर्तित परिवर्तन होता परिवर्तन प्रतीत होता है। वह रहने और अन्य भारतीयों को कुवैत छोड़ने में मदद करने का फैसला करता है। रंजीत को पता चलता है कि कुवैत में भारतीय दूतावास को खाली कर दिया गया है और नई दिल्ली में भारतीय विदेश मंत्रालय को फ़ोन करता है, जहां वह संयुक्त सचिव संजीव जोली संजीव कोहली Kumud Mishra के पास पहुंचता है और निकासी के लिए व्यवस्था करने के लिए कहता है। बाद में शिविर को इराकी सैनिकों द्वारा लूट लिया गया और कुछ शरणार्थियों को परेशान किया गया।
रंजीत मेजर खलाफ के पास जाता है और उससे इस बारे में बात करता है, जिसके लिए मेजर ने अपनी माफ़ी मांगी और यह भी खुलासा किया कि राष्ट्रपति सद्दाम ने पहले ही भारतीयों को कुवैत छोड़ने की अनुमति दे दी है, लेकिन समस्या यह है कि उनके पास ऐसा करने का कोई रास्ता नहीं है। रंजीत कुवैत से सुरक्षित बाहर निकलने के लिए बातचीत करने की कोशिश करने के लिए बगदाद जाता है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एकमात्र शेष विकल्प इराकी विदेश मंत्री तारिक अजीज़ सहायक सिद्ध होता है। वह खुलासा करता है कि एक भारतीय व्यापारी जहाज़ विभिन्न आपूर्तियों के साथ इराक पहुंचने वाला है और भारतीय शरणार्थियों को जहाज़ पर जाने की अनुमति देता है। हालांकि बाद में रंजीत को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध की खबर मिली और और जहाज़ों को इराक में प्रवेश करने या छोड़ने से रोक दिया गया, प्रभावी रूप से बाहर निकलने की उनकी उम्मीदों को कुचल दिया। इस बीच कोहली कुछ सोचता है, लेकिन जब उनके माता पिता उनके पिता अरुण बाली भारत के विभाजन के दौरान उनकी दुख की कहानी सुनाते हैं तो कोहली सक्रिय रूप से रंजीत की मदद करने के लिए प्रेरित होते हैं। वह कुवैत में एक सौ सत्तर हज़ार भारतीयों की निकासी का नेतृत्व करने के लिए राष्ट्रीय एयरलाइन एयर इंडिया से संपर्क करता है और अम्मान, जॉर्डन में भारतीय दूतावास प्राप्त करता है परमिट जारी करने के लिए। जैसे ही भारतीय कुवैत छोड़ते हैं, रंजीत एक और चौकी पर आता है जहां उसका सामना शत्रुतापूर्ण इराकी सैनिकों से होता है जो पासपोर्ट या आईडी के अभाव में अमृता को मारने की धमकी देते हैं। रंजीत और सैनिकों के बीच झड़प हो जाती है, जिसके बाद रंजीत के काफिले के लोग आगे आते हैं और इराकी सैनिकों को पर भारी पड़ते हैं। रंजीत उन्हें रहने देता है और काफिला गुजर जाता है। वे जॉर्डन पहुंचते हैं, जहां एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस के विमान आते हैं, शरणार्थियों को वापस भारत भेजेंगे। भारतीय रंजीत को सलाम करते हैं क्योंकि वे उन विमानों में सवार होते हैं जो उन्हें घर ले जाएंगे। हालांकि रंजीत भारतीयों के प्रति अपने रवैये के लिए दोषी महसूस करने लगता है क्योंकि वह भारतीय तिरंगे को देखता है। फिल्म रंजीत के संकेत के साथ समाप्त होती है कि वह हमेशा मानता था कि भारत ने कभी भी अपने नागरिकों के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन देश द्वारा बचाए जाने के बाद उसने अब और बहुत से भारतीयों ने त्याग दिया था। वह भविष्य में फिर कभी ऐसा नहीं कह सकता। फेंकना रंजीत कात्याल के रूप में Akshay Kumar, मैथुनी मैथ्यूज पर आधारित मैरी मैथ्यूज पर आधारित अमृता कात्याल के रूप में Nimrat Kaur, मेजर खलफ बिन जायद के रूप में इनाम Inaamulhaq, अमृतपाल के रूप में Avtar Gill, तस्नीम के रूप में Feryna Wazheir, Purab Kohli इब्राहिम दुरानी के रूप में जॉर्ज कुट्टी के रूप में Prakash Belawadi, ब्रज के रूप में Pawan Chopra, कुवैत में भारतीय राजदूत जॉर्ज कुट्टी की पत्नी दीप्ति जयराजन के रूप में Lena, Kumud Mishra विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव संजीव कोहली के रूप में बाऊजी कोहली के पिता के रूप में अरुण बाली कुरियन के रूप में Ninad Kamat, Nissar Khan अशोक के रूप में Kaizaad Kotwal, बहराम पूनावाला के रूप में मेहर पूनावाला के रूप में Gunjan Malhotra, सुरेंद्र पाल विदेश मंत्री संजय भाटिया अम्मान ने भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में राजेश जैस इराक में भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में रीता के रूप में जेनिफर मिस्त्री बंसीवाल अमृता की घरेलू सहायिका परवीन कौर अशोक की पत्नी और अमृता कात्याल की दोस्त के रूप में प्रीति के रूप में Pooja Nair. गीत संगीत विमान सेवा द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम अमाल मलिक और अंकित तिवारी मुक्त 24 दिसंबर 2015 studio T T Series studio शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक लंबाई बाईस सोलह भाषा हिंदी लेबल टी सीरीज़ Airlift के लिए साउंड ट्रैक अमाल मलिक द्वारा रचित था। केवल एक गीत दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत नोट किया गया और गीत कुमार द्वारा लिखे गए थे। पहला गाना सोच ना सके सत्रह दिसंबर 2015 को टी सीरीज़ के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर जारी किया गया था। पूर्ण साउंड ट्रैक एल्बम जिसमें पांच गाने शामिल हैं चौबीस दिसंबर 2015 को जारी किया गया था। संगीत अधिकार टी सीरीज़ द्वारा अधिकृत किए गए हैं। गीत दिल चीज़ तुझे दे दी काफ़ी हद तक अल्जीरियाई गायक खालिद के 1990 के दशक के हिट गीत दीदी से प्रेरित है। गाने की प्रेरणा न्यूज़ अट्ठारह ने दी है। गाना गाना नंबर एक सोच ना सके इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह, तुलसी कुमार, अमाल मलिक हैं। गाना नंबर दो दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत इस गाने के गायकार अंकित तिवारी और अरिजीत सिंह हैं। गाना नंबर तीन मेरा ना चन्नू इस गाने के गायकार ब्रजेश शांडिल्य, दिव्या कुमार और अमाल मलिक हैं। गाना नंबर चार तू भला जिस इस गाने को के के ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर पाँच सोच ना सके एकल संस्करण इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Airlift मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Airlift फिल्म। Airlift एक 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की Drama Thriller फिल्म है, जिसका निर्देशन राजा कृष्ण मेनन ने किया है, जिसमें Akshay Kumar और Nimrat Kaur ने अभिनय किया है, जो रंजीत कात्याल कुमार द्वारा अभिनीत का अनुसरण करता है, जो कुवैत आधारित व्यवसायी है, क्योंकि वह कुवैत में रहने वाले भारतीयों की निकासी करता है। सद्दाम हुसैन के इराक द्वारा कुवैत पर आक्रमण, जो खाड़ी युद्ध की शुरुआत का कारण बना। फिल्म का निर्माण Abundantia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hariom entertainment द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। 320 मिलियन के कुल बजट पर टी सीरीज और वायकॉम 18 मोशन पिक्चर्स। कथानक कुवैत के एक मलयाली व्यवसायी मथुनी मैथ्यूज की वास्तविक जीवन की कहानी से लिया गया है। निर्देशक राजा कृष्ण मेनन द्वारा लिखित राजा कृष्ण मेनन, सुरेश नायर, राहुल नांगिया, निरितेश शाह द्वारा निर्मित निखिल आडवाणी, मोनिशा आडवाणी, अरुणा भाटिया, भूषण कुमार, गौरव नंदा, कृष्ण कुमार, विक्रम मल्होत्रा अभिनीत Akshay Kumar, Nimrat Kaur. छायांकन प्रिया सेठ द्वारा संपादित हेमंती सरकार। संगीत दिया है गाने अमान अमाल मलिक, अंकित तिवारी, पृष्ठभूमि स्कोर अरिजीत दत्ता। उत्पादन कंपनियां Eminentia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hariom entertainment, T series films, Viacom 18 motion pictures द्वारा वितरित Prateek entertainments India, V for you motion pictures international. Release की तारीख 21 जनवरी 2016, दुबई 22 जनवरी 2016, भारत। कार्यकारी समय 125 मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बजट 32 करोड़, बॉक्स ऑफिस 231 करोड़। निर्देशक मेनन ने युद्ध की पूरी घटना और कुवैत में रहने वाले भारतीयों की दुर्दशा का अध्ययन करने के बाद पटकथा लिखी थी। फिर उन्होंने मैथनी मैथ्यूज पर आधारित चरित्र की भूमिका के लिए Akshay Kumar से संपर्क किया। उन्होंने हरिओम एंटरटेनमेंट के अपने बैनर के तहत अभिनय और निर्माण करने के लिए सहमति व्यक्त की। कुमार ने बताया कि उनका 80% लाभ हिस्सा है फिल्म के बजट में शामिल होगा और।
वह फीस नहीं लेंगे। फिल्मांकन फरवरी 2015 में शुरू हुआ। फिल्म का पहला शेड्यूल रास अल खैमा में अल हमरा पैलेस बीच रिज़ॉर्ट में कथित तौर पर शूट किया गया था। 1990 के दौरान कुवैत को चित्रित करने के लिए सेट को फिर से बनाया गया था। फिल्म की शूटिंग उज्जैन, भुज और राजस्थान सहित कई स्थानों पर की गई थी। कुमार ने फिल्म को बढ़ावा देने के लिए उड़ान कंपनी एयर इंडिया के साथ सहयोग किया, जिसका युद्ध के दौरान रिकॉर्ड तोड़ संख्या में भारतीयों को निकालने में बड़ा योगदान था। 22 जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस सप्ताहांत के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में 2.28 मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। बाईस जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में 2.28 मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। उन्नीस सौ नब्बे में भारतीय प्रवासी रंजीत कात्याल Akshay Kumar एक सफल कुवैत आधारित व्यवसायी है जो कुवैत सिटी और बगदाद में अधिकारियों के साथ बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और अपनी पत्नी अमृता Nimrat Kaur उनकी बेटी सिमू के साथ एक खुशहाल घर बनाता है। वह खुद को कुवैती कहता है और अक्सर भारतीयों के प्रति उपहास करता है। पार्टी करने की एक रात के बाद रंजीत अपने दोस्त के एक फ़ोन कॉल से जाग गया और उसे खबर मिली कि इराक और कुवैत के बीच बातचीत विफल हो गई है और इराकी सैनिकों ने कुवैत पर आक्रमण कर दिया है। अगली सुबह रंजीत को पता चलता है कि कुवैत सिटी पर अब इराकी सेना का कब्जा है। रंजीत और नायर उनके ड्राइवर बाहर जाते हैं और अपने परिवार को लेने और कुवैत छोड़ने के प्रयास में भारतीय दूतावास जाते हैं। उन्हें इराकी सैनिकों द्वारा एक चौकी पर रोक दिया जाता है और असमंजस्य के बीच नायर को गोली मार दी जाती है। एक हैरान रंजीत को फिर अमीर के महल में ले जाया जाता है, जहां उनकी मुलाकात इराकी रिपब्लिकन गार्ड के अधिकारी मेजर खलाफ बिन जायद Inaamulhaq, जो बताता है कि वह वही था जिसने पहले चेक पॉइंट तक खींच लिया था और रंजीत को नुकसान होने से रोका था। मेजर खलाफ, जो रणजीत की इराक यात्रा से जानता है, उसे डांटता है, लेकिन सैनिकों से रणजीत और उसके परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए अपनी व्यक्तिगत मित्रता बढ़ाता है। वहाँ से रंजीत भारतीय दूतावास जाता है, जहाँ उसे पता चलता है कि कुवैती सरकार निर्वासन में भाग गई है। कुवैत में लगभग एक सौ सत्तर हज़ार भारतीय शरणार्थी के रूप में फंसे हुए हैं। इराकी सेना कुवैत के माध्यम से आगे बढ़ना जारी रखती है और रंजीत की हवेली पर इराकी सैनिकों द्वारा छापा मारा जाता है, लेकिन उसकी पत्नी और बच्चे अपने कार्यालय से भागने का प्रबंधन करते हैं। रंजीत ने अपने दोस्तों को एक साथ काम करने के लिए मना लिया और उन्होंने मेजर खलाफ की अनुमति से लगभग 500 भारतीयों के लिए एक अस्थायी शिविर स्थापित किया। अमृता ने रंजीत से अपने ही परिवार को निकालने के लिए अपने लाभ का उपयोग करने का आग्रह किया, लेकिन रंजीत, जो आमतौर पर सिर्फ अपने लिए देखता था, का हृदय परिवर्तित परिवर्तन होता परिवर्तन प्रतीत होता है। वह रहने और अन्य भारतीयों को कुवैत छोड़ने में मदद करने का फैसला करता है। रंजीत को पता चलता है कि कुवैत में भारतीय दूतावास को खाली कर दिया गया है और नई दिल्ली में भारतीय विदेश मंत्रालय को फ़ोन करता है, जहां वह संयुक्त सचिव संजीव जोली संजीव कोहली Kumud Mishra के पास पहुंचता है और निकासी के लिए व्यवस्था करने के लिए कहता है। बाद में शिविर को इराकी सैनिकों द्वारा लूट लिया गया और कुछ शरणार्थियों को परेशान किया गया। रंजीत मेजर खलाफ के पास जाता है और उससे इस बारे में बात करता है, जिसके लिए मेजर ने अपनी माफ़ी मांगी और यह भी खुलासा किया कि राष्ट्रपति सद्दाम ने पहले ही भारतीयों को कुवैत छोड़ने की अनुमति दे दी है, लेकिन समस्या यह है कि उनके पास ऐसा करने का कोई रास्ता नहीं है। रंजीत कुवैत से सुरक्षित बाहर निकलने के लिए बातचीत करने की कोशिश करने के लिए बगदाद जाता है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एकमात्र शेष विकल्प इराकी विदेश मंत्री तारिक अजीज़ सहायक सिद्ध होता है। वह खुलासा करता है कि एक भारतीय व्यापारी जहाज़ विभिन्न आपूर्तियों के साथ इराक पहुंचने वाला है और भारतीय शरणार्थियों को जहाज़ पर जाने की अनुमति देता है। हालांकि बाद में रंजीत को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध की खबर मिली और।
और जहाज़ों को इराक में प्रवेश करने या छोड़ने से रोक दिया गया, प्रभावी रूप से बाहर निकलने की उनकी उम्मीदों को कुचल दिया। इस बीच कोहली कुछ सोचता है, लेकिन जब उनके माता पिता उनके पिता अरुण बाली भारत के विभाजन के दौरान उनकी दुख की कहानी सुनाते हैं तो कोहली सक्रिय रूप से रंजीत की मदद करने के लिए प्रेरित होते हैं। वह कुवैत में एक सौ सत्तर हज़ार भारतीयों की निकासी का नेतृत्व करने के लिए राष्ट्रीय एयरलाइन एयर इंडिया से संपर्क करता है और अम्मान जॉर्डन में भारतीय दूतावास प्राप्त करता है। परमिट जारी करने के लिए। जैसे ही भारतीय कुवैत छोड़ते हैं, रंजीत एक और चौकी पर आता है जहां उसका सामना शत्रुतापूर्ण इराकी सैनिकों से होता है जो पासपोर्ट या आईडी के अभाव में अमृता को मारने की धमकी देते हैं। रंजीत और सैनिकों के बीच झड़प हो जाती है, जिसके बाद रंजीत के काफिले के लोग आगे आते हैं और इराकी सैनिकों को पर भारी पड़ते हैं। रंजीत उन्हें रहने देता है और काफिला गुजर जाता है। वे जॉर्डन पहुंचते हैं, जहां एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस के विमान आते हैं, शरणार्थियों को वापस भारत भेजेंगे। भारतीय रंजीत को सलाम करते हैं क्योंकि वे उन विमानों में सवार होते हैं जो उन्हें घर ले जाएंगे। हालांकि रंजीत भारतीयों के प्रति अपने रवैये के लिए दोषी महसूस करने लगता है। क्योंकि वह भारतीय तिरंगे को देखता है। फिल्म रंजीत के संकेत के साथ समाप्त होती है कि वह हमेशा मानता था कि भारत ने कभी भी अपने नागरिकों के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन देश द्वारा बचाए जाने के बाद उसने अब और बहुत से भारतीयों ने त्याग दिया था। वह भविष्य में फिर कभी ऐसा नहीं कह सकता। फेंकना रंजीत कात्याल के रूप में Akshay Kumar, मैथुनी मैथ्यूज पर आधारित मैरी मैथ्यूज पर आधारित अमृता कात्याल के रूप में Nimrat Kaur, मेजर खलफ बिन जायद के रूप में इनाम Inaamulhaq, अमृतपाल के रूप में Avtar Gill, तस्नीम के रूप में Feryna Wazheir, Purab Kohli इब्राहिम दुरानी के रूप में, जॉर्ज कुट्टी के रूप में Prakash Belawadi, ब्रज के रूप में Pawan Chopra, कुवैत में भारतीय राजदूत जॉर्ज कुट्टी की पत्नी दीप्ति जयराजन के रूप में Lena, Kumud Mishra विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव संजीव कोहली के रूप में बाऊजी कोहली के पिता के रूप में अरुण बाली कुरियन के रूप में Ninad Kamat, Nissar Khan अशोक के रूप में Kaizaad Kotwal, बहराम पूनावाला के रूप में मेहर पूनावाला के रूप में Gunjan Malhotra, सुरेंद्र पाल विदेश मंत्री संजय भाटिया अम्मान ने भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में।
राजेश जैस इराक में भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में, रीता के रूप में जेनिफर मिस्त्री बंसीवाल अमृता की घरेलू सहायिका, परवीन कौर अशोक की पत्नी और अमृता कात्याल की दोस्त के रूप में, प्रीति के रूप में Pooja Nair. गीत संगीत विमान सेवा द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम अमाल मलिक और अंकित तिवारी मुक्त 24 दिसंबर 2015। Studio T T Series studio शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक लंबाई बाईस सोलह भाषा Hindi label T Series Airlift के लिए साउंड ट्रैक अमाल मलिक द्वारा रचित था। केवल एक गीत दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत नोट किया गया और गीत कुमार द्वारा लिखे गए थे। पहला गाना सोच ना सके सत्रह दिसंबर 2015 को टी सीरीज़ के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर जारी किया गया था। पूर्ण साउंड ट्रैक एल्बम जिसमें पांच गाने शामिल हैं चौबीस दिसंबर 2015 को जारी किया गया था। संगीत अधिकार टी सीरीज़ द्वारा अधिकृत किए गए हैं। गीत दिल चीज़ तुझे दे दी काफ़ी हद तक अल्जीरियाई गायक खालिद के 1990 के दशक के हिट गीत दीदी से प्रेरित है। गाने की प्रेरणा न्यूज़ अट्ठारह ने दी है। गाना गाना नंबर एक सोच ना सके इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह, तुलसी कुमार, अमाल मलिक हैं। गाना नंबर दो दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत इस गाने के गायकार अंकित तिवारी और अरिजीत सिंह हैं। गाना नंबर तीन मेरा नाचन नू इस गाने के गायकार ब्रजेश शांडिल्य, दिव्या कुमार और अमाल मलिक हैं। गाना नंबर चार तू भला जिस इस गाने को के के ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर पाँच सोच ना सके एकल संस्करण इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह हैं। दोस्तों हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आपको बता दें कि आज हम आपको Airlift मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Airlift फिल्म Airlift एक 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की Drama Thriller फिल्म है जिसका निर्देशन राजा कृष्ण मेनन ने किया है, जिसमें Akshay Kumar और Nimrat Kaur ने अभिनय किया है, जो रंजीत कात्याल कुमार द्वारा अभिनीत का अनुसरण करता है, जो कुवैत आधारित व्यवसायी है क्योंकि वह कुवैत में रहने वाले भारतीयों की निकासी करता है।
सद्दाम हुसैन के इराक द्वारा कुवैत पर आक्रमण, जो खाड़ी युद्ध की शुरुआत का कारण बना। फिल्म का निर्माण Abundantia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hari Om entertainment द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। 320 मिलियन के कुल बजट पर टी सीरीज़ और वायकॉम 18 मोशन पिक्चर्स। कथानक कुवैत के एक मलयाली व्यवसायी मथुनी मैथ्यूज की वास्तविक जीवन की कहानी से लिया गया है। निर्देशक राजा कृष्ण मेनन द्वारा लिखित राजा कृष्ण मेनन, सुरेश नायर, राहुल नांगिया, निरितेश शाह द्वारा निर्मित निखिल आडवाणी, मोनिशा आडवाणी, अरुणा भाटिया, भूषण कुमार, गौरव नंदा, कृष्ण कुमार, विक्रम मल्होत्रा, अभिनीत Akshay Kumar, Nimrat Kaur. छायांकन प्रिया सेठ द्वारा संपादित हेमंती सरकार। संगीत दिया है गाने अमान अमाल मलिक, अंकित तिवारी, पृष्ठभूमि स्कोर अरिजीत दत्ता। उत्पादन कंपनियाँ Eminentia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hari Om entertainment, T series films, Viacom अट्ठारह मोशन पिक्चर्स द्वारा वितरित Prateek entertainments India, V for you motion pictures international. Release की तारीख इक्कीस जनवरी 2016, दुबई 22 जनवरी 2016, भारत। कार्यकारी समय 125 मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बजट बत्तीस करोड़, बॉक्स ऑफिस दो सौ इकतीस करोड़। निर्देशक मेनन ने युद्ध की पूरी घटना और कुवैत में रहने वाले भारतीयों की दुर्दशा का अध्ययन करने के बाद पटकथा लिखी थी। फिर उन्होंने मैथुनी मैथ्यूज पर आधारित चरित्र की भूमिका के लिए Akshay Kumar से संपर्क किया। उन्होंने हरिओम एंटरटेनमेंट के अपने बैनर के तहत अभिनय और निर्माण करने के लिए सहमति व्यक्त की। कुमार ने बताया कि उनका 80 परसेंट लाभ हिस्सा है। फिल्म के बजट में शामिल होगा और वह फीस नहीं लेंगे। फिल्मांकन फरवरी 2015 में शुरू हुआ। फिल्म का पहला शेड्यूल रास अल खैमा में Al Hamra palace beach resort में कथित तौर पर शूट किया गया था। 1990 के दौरान कुवैत को चित्रित करने के लिए सेट को फिर से बनाया गया था। फिल्म की शूटिंग उज्जैन, भुज और राजस्थान सहित कई स्थानों पर की गई थी। कुमार ने फिल्म को बढ़ावा देने के लिए उड़ान कंपनी एयर इंडिया के साथ सहयोग किया, जिसका युद्ध के दौरान रिकॉर्ड तोड़ संख्या में भारतीयों को निकालने में बड़ा योगदान था। 22 जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस सप्ताहांत के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। बाईस जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। उन्नीस सौ नब्बे में भारतीय प्रवासी रंजीत कात्याल Akshay Kumar एक सफल कुवैत आधारित व्यवसायी है जो कुवैत सिटी और बगदाद में अधिकारियों के साथ बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और अपनी पत्नी अमृता Nimrat Kaur उनकी बेटी सिमू के साथ एक खुशहाल घर बनाता है। वह खुद को कुवैती कहता है और अक्सर भारतीयों के प्रति उपहास करता है। पार्टी करने की एक रात के बाद रंजीत अपने दोस्त के एक फ़ोन कॉल से जाग गया और उसे खबर मिली कि इराक और कुवैत के बीच बातचीत विफल हो गई है और इराकी सैनिकों ने कुवैत पर आक्रमण कर दिया है। अगली सुबह रंजीत को पता चलता है कि कुवैत सिटी पर अब इराकी सेना का कब्जा है। रंजीत और नायर उनके ड्राइवर बाहर जाते हैं और अपने परिवार को लेने और कुवैत छोड़ने के प्रयास में भारतीय दूतावास जाते हैं। उन्हें इराकी सैनिकों द्वारा एक चौकी पर रोक दिया जाता है और असमंजस के बीच नायर को गोली मार दी जाती है। एक हैरान रंजीत को फिर अमीर के महल में ले जाया जाता है, जहां उनकी मुलाकात इराकी रिपब्लिकन गार्ड के अधिकारी मेजर खलाफ बिन जायद Inaamulhaq, जो बताता है कि वह वही था जिसने पहले चेक पॉइंट तक खींच लिया था और रंजीत को नुकसान होने से रोका था। मेजर खलफ, जो रणजीत की इराक यात्रा से जानता है, उसे डांटता है, लेकिन सैनिकों से रणजीत और उसके परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए अपनी व्यक्तिगत मित्रता बढ़ाता है। वहां से रंजीत भारतीय दूतावास जाता है, जहां उसे पता चलता है कि कुवैती सरकार निर्वासन में भाग गई है। कुवैत में लगभग एक सौ सत्तर हज़ार भारतीय अब शरणार्थी के रूप में फंसे हुए हैं। इराकी।
सेना कुवैत के माध्यम से आगे बढ़ना जारी रखती है और रंजीत की हवेली पर इराकी सैनिकों द्वारा छापा मारा जाता है, लेकिन उसकी पत्नी और बच्चे अपने कार्यालय से भागने का प्रबंधन करते हैं। रंजीत ने अपने दोस्तों को एक साथ काम करने के लिए मना लिया और उन्होंने मेजर खलाफ की अनुमति से लगभग 500 भारतीयों के लिए एक अस्थायी शिविर स्थापित किया। अमृता ने रंजीत से अपने ही परिवार को निकालने के लिए अपने लाभ का उपयोग करने का आग्रह किया, लेकिन रंजीत, जो आमतौर पर सिर्फ अपने लिए देखता था, का हृदय परिवर्तित परिवर्तन होता परिवर्तन प्रतीत होता है। वह रहने और अन्य भारतीयों को कुवैत छोड़ने में मदद करने का फैसला करता है। रंजीत को पता चलता है कि कुवैत में भारतीय दूतावास को खाली कर दिया गया है और नई दिल्ली में भारतीय विदेश मंत्रालय को फ़ोन करता है, जहां वह संयुक्त सचिव संजीव जोली संजीव कोहली Kumud Mishra के पास पहुंचता है और निकासी के लिए व्यवस्था करने के लिए कहता है। बाद में शिविर को इराकी सैनिकों द्वारा लूट लिया गया और कुछ शरणार्थियों को परेशान किया गया। रंजीत मेजर खलाफ के पास जाता है और उससे इस बारे में बात करता है, जिसके लिए मेजर ने अपनी माफ़ी मांगी और यह भी खुलासा किया कि राष्ट्रपति सद्दाम ने पहले ही भारतीयों को कुवैत छोड़ने की अनुमति दे दी है, लेकिन समस्या यह है कि उनके पास ऐसा करने का कोई रास्ता नहीं है। रंजीत कुवैत से सुरक्षित बाहर निकलने के लिए बातचीत करने की कोशिश करने के लिए बगदाद जाता है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एकमात्र शेष विकल्प इराकी विदेश मंत्री तारिक अजीज़ सहायक सिद्ध होता है। वह खुलासा करता है कि एक भारतीय व्यापारी जहाज़ विभिन्न आपूर्तियों के साथ इराक पहुंचने वाला है और भारतीय शरणार्थियों को जहाज़ पर जाने की अनुमति देता है। हालांकि बाद में रंजीत को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध की खबर मिली और और जहाज़ों को इराक में प्रवेश करने या छोड़ने से रोक दिया गया, प्रभावी रूप से बाहर निकलने की उनकी उम्मीदों को कुचल दिया। इस बीच कोहली कुछ सुस्त है, लेकिन जब उनके माता पिता उनके पिता अरुण बाली भारत के विभाजन के दौरान उनकी दुख की कहानी सुनाते हैं तो कोहली सक्रिय रूप से रंजीत की मदद करने के लिए प्रेरित होते हैं। वह कुवैत में एक सौ सत्तर हज़ार भारतीयों की निकासी का नेतृत्व करने के लिए राष्ट्रीय एयरलाइन एयर इंडिया से संपर्क करता है और अम्मान, जॉर्डन में भारतीय दूतावास प्राप्त करता है। परमिट जारी करने के लिए। जैसे ही भारतीय कुवैत छोड़ते हैं, रंजीत एक और चौकी पर आता है, जहां उसका सामना शत्रुतापूर्ण इराकी सैनिकों से होता है, जो पासपोर्ट या आईडी के अभाव में अमृता को मारने की धमकी देते हैं। रंजीत और सैनिकों के बीच झड़प हो जाती है, जिसके बाद रंजीत के काफिले के लोग आगे आते हैं और इराकी सैनिकों को पर भारी पड़ते हैं। रंजीत उन्हें रहने देता है और काफिला गुजर जाता है।
वे जॉर्डन पहुंचते हैं, जहां एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस के विमान आते हैं, शरणार्थियों को वापस भारत भेजेंगे। भारतीय रंजीत को सलाम करते हैं क्योंकि वे उन विमानों में सवार होते हैं जो उन्हें घर ले जाएंगे। हालांकि रंजीत भारतीयों के प्रति अपने रवैये के लिए दोषी महसूस करने लगता है। क्योंकि वह भारतीय तिरंगे को देखता है। फिल्म रंजीत के संकेत के साथ समाप्त होती है कि वह हमेशा मानता था कि भारत ने कभी भी अपने नागरिकों के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन देश द्वारा बचाए जाने के बाद उसने अब और बहुत से भारतीयों ने त्याग दिया था। वह भविष्य में फिर कभी ऐसा नहीं कह सकता। फेंकना रंजीत कात्याल के रूप में Akshay Kumar, मैथुनी मैथ्यूज पर आधारित में मैरी मैथ्यूज पर आधारित अमृता कात्याल के रूप में Nimrat Kaur, मेजर खलफ बिन जायद के रूप में इनाम Inaamulhaq, अमृतपाल के रूप में Avtar Gill, तस्नीम के रूप में Feryna Wazheir, Purab Kohli इब्राहिम दुरानी के रूप में, जॉर्ज कुट्टी के रूप में Prakash Belawadi, ब्रज के रूप में Pawan Chopra, कुवैत में भारतीय राजदूत जॉर्ज कुट्टी की पत्नी दीप्ति जयराजन के रूप में Lena, Kumud Mishra विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव संजीव कोहली के रूप में बाऊजी कोहली के पिता के रूप में अरुण बाली कुरियन के रूप में Ninad Kamat, Nissar Khan अशोक के रूप में Kaizaad Kotwal, बहराम पूनावाला के रूप में मेहर पूनावाला के रूप में Gunjan Malhotra, सुरेंद्र पाल विदेश मंत्री संजय भाटिया अम्मान ने भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में राजेश जैस इराक में भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में रीता के रूप में जेनिफर मिस्त्री बंसीवाल अमृता की घरेलू सहायिका परवीन कौर अशोक की पत्नी और अमृता कात्याल की दोस्त के रूप में प्रीति के रूप में Pooja Nair. गीत संगीत विमान सेवा द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम अमान मलिक और अंकित तिवारी मुक्त चौबीस दिसंबर 2015 studio T T Series studio शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक लंबाई बाईस सोलह भाषा Hindi label T Series Airlift के लिए साउंड ट्रैक अमाल मलिक द्वारा रचित था। केवल एक गीत दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत नोट किया गया और गीत कुमार द्वारा लिखे गए थे। पहला गाना सोच ना सके सत्रह दिसंबर 2015 को टी सीरीज़ के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर जारी किया गया था। पूर्ण साउंड ट्रैक एल्बम जिसमें पांच गाने शामिल हैं चौबीस दिसंबर 2015 को जारी किया गया था। संगीत अधिकार टी सीरीज़ द्वारा अधिकृत किए गए हैं। गीत दिल चीज़ तुझे दे दी काफ़ी हद तक अल्जीरियाई गायक खालिद के 1990 के दशक के हिट गीत दीदी से प्रेरित है। गाने की प्रेरणा न्यूज़ अट्ठारह ने दी है। गाना गाना नंबर एक, सोच ना सके। इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह, तुलसी कुमार, अमाल मलिक हैं। गाना नंबर दो, दिल चीज़ तुझे दे दी, अंकित तिवारी द्वारा संगीत। इस गाने के गायकार अंकित तिवारी और अरिजीत सिंह हैं। गाना नंबर तीन, मेरा नाचन नू। इस गाने के गायकार ब्रजेश शांडिल्य, दिव्या कुमार और अमाल मलिक हैं। गाना नंबर चार, तू भला जिस। इस गाने को के के ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर पाँच, सोच ना सके एकल संस्करण। इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Airlift मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Airlift फिल्म। Airlift एक 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की Drama Thriller फिल्म है, जिसका निर्देशन राजा कृष्ण मेनन ने किया है, जिसमें Akshay Kumar और Nimrat Kaur ने अभिनय किया है, जो रंजीत कात्याल कुमार द्वारा अभिनीत का अनुसरण करता है, जो कुवैत आधारित व्यवसायी है, क्योंकि वह कुवैत में रहने वाले भारतीयों की निकासी करता है। सद्दाम हुसैन के इराक द्वारा कुवैत पर आक्रमण, जो खाड़ी युद्ध की शुरुआत का कारण बना। फिल्म का निर्माण Abundantia entertainment, Cape of Good films, Emmay entertainment, Hariom entertainment द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। 320 मिलियन के कुल बजट पर टी सीरीज और वायकॉम 18 मोशन पिक्चर्स। कथानक कुवैत के एक मलयाली व्यवसायी मथुनी मैथ्यूज की वास्तविक जीवन की कहानी से लिया गया है। निर्देशक राजा कृष्ण मेनन द्वारा लिखित राजा कृष्ण मेनन, सुरेश नायर, राहुल नांगिया, निरितेश शाह द्वारा निर्मित निखिल आडवाणी, मोनिशा आडवाणी, अरुणा भाटिया, भूषण कुमार, गौरव नंदा, कृष्ण कुमार, विक्रम मल्होत्रा, अभिनीत Akshay Kumar, Nimrat Kaur. छायांकन प्रिया सेठ द्वारा संपादित हेमंती सरकार। संगीत दिया है गाने अमान अमाल मलिक, अंकित तिवारी, पृष्ठभूमि स्कोर अरिजीत दत्ता।
उत्पादन कंपनियाँ Eminentia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hariom entertainment, T series films, Viacom अट्ठारह मोशन पिक्चर्स द्वारा वितरित Prateek entertainments India, V for you motion pictures international. Release की तारीख इक्कीस जनवरी 2016, दुबई 22 जनवरी 2016, भारत। कार्यकारी समय 125 मिनट। देश भारत। भाषा हिंदी। बजट बत्तीस करोड़। बॉक्स ऑफिस दो सौ इकतीस करोड़। निर्देशक मेनन ने युद्ध की पूरी घटना और कुवैत में रहने वाले भारतीयों की दुर्दशा का अध्ययन करने के बाद पटकथा लिखी थी। फिर उन्होंने मैथनी मैथ्यूज पर आधारित चरित्र की भूमिका के लिए Akshay Kumar से संपर्क किया। उन्होंने हरिओम एंटरटेनमेंट के अपने बैनर के तहत अभिनय और निर्माण करने के लिए सहमति व्यक्त की। कुमार ने बताया कि उनका 80 परसेंट लाभ हिस्सा है। फिल्म के बजट में शामिल होगा और वह फीस नहीं लेंगे। फिल्मांकन फरवरी 2015 में शुरू हुआ। फिल्म का पहला शेड्यूल रास अल खैमा में अल हमरा पैलेस बीच रिजॉर्ट में कथित तौर पर शूट किया गया था। 1990 के दौरान कुवैत को चित्रित करने के लिए सेट को फिर से बनाया गया था। फिल्म की शूटिंग उज्जैन, भुज और राजस्थान सहित कई स्थानों पर की गई थी। कुमार ने फिल्म को बढ़ावा देने के लिए उड़ान कंपनी एयर इंडिया के साथ सहयोग किया, जिसका युद्ध के दौरान रिकॉर्ड तोड़ संख्या में भारतीयों को निकालने में बड़ा योगदान था। 22 जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस सप्ताहांत के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। बाईस जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है।
उन्नीस सौ नब्बे में भारतीय प्रवासी रंजीत कात्याल Akshay Kumar एक सफल कुवैत आधारित व्यवसायी है जो कुवैत सिटी और बगदाद में अधिकारियों के साथ बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और अपनी पत्नी अमृता Nimrat Kaur उनकी बेटी सिमू के साथ एक खुशहाल घर बनाता है। वह खुद को कुवैती कहता है और अक्सर भारतीयों के प्रति उपहास करता है। पार्टी करने की एक रात के बाद रंजीत अपने दोस्त के एक फ़ोन कॉल से जाग गया और उसे खबर मिली कि इराक और कुवैत के बीच बातचीत विफल हो गई है और इराकी सैनिकों ने कुवैत पर आक्रमण कर दिया है। अगली सुबह रंजीत को पता चलता है कि कुवैत सिटी पर अब इराकी सेना का कब्जा है। रंजीत और नायर उनके ड्राइवर बाहर जाते हैं और अपने परिवार को लेने और कुवैत छोड़ने के प्रयास में भारतीय दूतावास जाते हैं। उन्हें इराकी सैनिकों द्वारा एक चौकी पर रोक दिया जाता है और असमंजस्य के बीच नायर को गोली मार दी जाती है। एक हैरान रंजीत को फिर अमीर के महल में ले जाया जाता है, जहां उनकी मुलाकात इराकी रिपब्लिकन गार्ड के अधिकारी मेजर खलाफ बिन जायद Inaamulhaq, जो बताता है कि वह वही था जिसने पहले चेक पॉइंट तक खींच लिया था और रंजीत को नुकसान होने से रोका था। मेजर खलाफ, जो रणजीत की इराक यात्रा से जानता है, उसे डांटता है, लेकिन सैनिकों से रणजीत और उसके परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए अपनी व्यक्तिगत मित्रता बढ़ाता है। वहां से रंजीत भारतीय दूतावास जाता है, जहां उसे पता चलता है कि कुवैती सरकार निर्वासन में भाग गई है। कुवैत में लगभग एक सौ सत्तर हज़ार भारतीय शरणार्थी के रूप में फंसे हुए हैं। इराकी सेना कुवैत के माध्यम से आगे बढ़ना जारी रखती है और रंजीत की हवेली पर इराकी सैनिकों द्वारा छापा मारा जाता है, लेकिन उसकी पत्नी और बच्चे अपने कार्यालय से भागने का प्रबंधन करते हैं। रंजीत ने अपने दोस्तों को एक साथ काम करने के लिए मना लिया और उन्होंने मेजर खलाफ की अनुमति से लगभग 500 भारतीयों के लिए एक अस्थायी शिविर स्थापित किया। अमृता ने रंजीत से अपने ही परिवार को निकालने के लिए अपने लाभ का उपयोग करने का आग्रह किया, लेकिन रंजीत, जो आमतौर पर सिर्फ अपने लिए देखता था, का हृदय परिवर्तित परिवर्तन होता परिवर्तन प्रतीत होता है। वह रहने और अन्य भारतीयों को कुवैत छोड़ने में मदद करने का फैसला करता है। रंजीत को पता चलता है कि कुवैत में भारतीय दूतावास को खाली कर दिया गया है और नई दिल्ली में भारतीय विदेश मंत्रालय को फ़ोन करता है, जहां वह संयुक्त सचिव संजीव जोली संजीव कोहली Kumud Mishra के पास पहुंचता है और निकासी के लिए व्यवस्था करने के लिए कहता है। बाद में शिविर को इराकी सैनिकों द्वारा लूट लिया गया और कुछ शरणार्थियों को परेशान किया गया।
रंजीत मेजर खलाफ के पास जाता है और उससे इस बारे में बात करता है, जिसके लिए मेजर ने अपनी माफ़ी मांगी और यह भी खुलासा किया कि राष्ट्रपति सद्दाम ने पहले ही भारतीयों को कुवैत छोड़ने की अनुमति दे दी है, लेकिन समस्या यह है कि उनके पास ऐसा करने का कोई रास्ता नहीं है। रंजीत कुवैत से सुरक्षित बाहर निकलने के लिए बातचीत करने की कोशिश करने के लिए बगदाद जाता है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एकमात्र शेष विकल्प इराकी विदेश मंत्री तारिक अजीज़ सहायक सिद्ध होता है। वह खुलासा करता है कि एक भारतीय व्यापारी जहाज़ विभिन्न आपूर्तियों के साथ इराक पहुंचने वाला है और भारतीय शरणार्थियों को जहाज़ पर जाने की अनुमति देता है। हालांकि बाद में रंजीत को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध की खबर मिली और और जहाज़ों को इराक में प्रवेश करने या छोड़ने से रोक दिया गया, प्रभावी रूप से बाहर निकलने की उनकी उम्मीदों को कुचल दिया। इस बीच कोहली कुछ सोचता है, लेकिन जब उनके माता पिता उनके पिता अरुण बाली भारत के विभाजन के दौरान उनकी दुख की कहानी सुनाते हैं तो कोहली सक्रिय रूप से रंजीत की मदद करने के लिए प्रेरित होते हैं। वह कुवैत में एक सौ सत्तर हज़ार भारतीयों की निकासी का नेतृत्व करने के लिए राष्ट्रीय एयरलाइन एयर इंडिया से संपर्क करता है और अम्मान, जॉर्डन में भारतीय दूतावास प्राप्त करता है परमिट जारी करने के लिए। जैसे ही भारतीय कुवैत छोड़ते हैं, रंजीत एक और चौकी पर आता है जहां उसका सामना शत्रुतापूर्ण इराकी सैनिकों से होता है जो पासपोर्ट या आईडी के अभाव में अमृता को मारने की धमकी देते हैं। रंजीत और सैनिकों के बीच झड़प हो जाती है, जिसके बाद रंजीत के काफिले के लोग आगे आते हैं और इराकी सैनिकों को पर भारी पड़ते हैं। रंजीत उन्हें रहने देता है और काफिला गुजर जाता है। वे जॉर्डन पहुंचते हैं, जहां एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस के विमान आते हैं, शरणार्थियों को वापस भारत भेजेंगे। भारतीय रंजीत को सलाम करते हैं क्योंकि वे उन विमानों में सवार होते हैं जो उन्हें घर ले जाएंगे। हालांकि रंजीत भारतीयों के प्रति अपने रवैये के लिए दोषी महसूस करने लगता है क्योंकि वह भारतीय तिरंगे को देखता है। फिल्म रंजीत के संकेत के साथ समाप्त होती है कि वह हमेशा मानता था कि भारत ने कभी भी अपने नागरिकों के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन देश द्वारा बचाए जाने के बाद उसने अब और बहुत से भारतीयों ने त्याग दिया था। वह भविष्य में फिर कभी ऐसा नहीं कह सकता। फेंकना रंजीत कात्याल के रूप में Akshay Kumar, मैथुनी मैथ्यूज पर आधारित मैरी मैथ्यूज पर आधारित अमृता कात्याल के रूप में Nimrat Kaur, मेजर खलफ बिन जायद के रूप में इनाम Inaamulhaq, अमृतपाल के रूप में Avtar Gill, तस्नीम के रूप में Feryna Wazheir, Purab Kohli इब्राहिम दुरानी के रूप में जॉर्ज कुट्टी के रूप में Prakash Belawadi, ब्रज के रूप में Pawan Chopra, कुवैत में भारतीय राजदूत जॉर्ज कुट्टी की पत्नी दीप्ति जयराजन के रूप में Lena, Kumud Mishra विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव संजीव कोहली के रूप में बाऊजी कोहली के पिता के रूप में अरुण बाली कुरियन के रूप में Ninad Kamat, Nissar Khan अशोक के रूप में Kaizaad Kotwal, बहराम पूनावाला के रूप में मेहर पूनावाला के रूप में Gunjan Malhotra, सुरेंद्र पाल विदेश मंत्री संजय भाटिया अम्मान ने भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में राजेश जैस इराक में भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में रीता के रूप में जेनिफर मिस्त्री बंसीवाल अमृता की घरेलू सहायिका परवीन कौर अशोक की पत्नी और अमृता कात्याल की दोस्त के रूप में प्रीति के रूप में Pooja Nair. गीत संगीत विमान सेवा द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम अमाल मलिक और अंकित तिवारी मुक्त 24 दिसंबर 2015। Studio T T Series studio शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक लंबाई बाईस सोलह भाषा हिंदी लेबल टी सीरीज़ Airlift के लिए साउंड ट्रैक अमाल मलिक द्वारा रचित था। केवल एक गीत दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत नोट किया गया और गीत कुमार द्वारा लिखे गए थे। पहला गाना सोच ना सके सत्रह दिसंबर 2015 को टी सीरीज़ के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर जारी किया गया था। पूर्ण साउंड ट्रैक एल्बम जिसमें पांच गाने शामिल हैं चौबीस दिसंबर 2015 को जारी किया गया था। संगीत अधिकार टी सीरीज़ द्वारा अधिकृत किए गए हैं। गीत दिल चीज़ तुझे दे दी काफ़ी हद तक अल्जीरियाई गायक खालिद के 1990 के दशक के हिट गीत दीदी से प्रेरित है। गाने की प्रेरणा न्यूज़ अट्ठारह ने दी है। गाना गाना नंबर एक सोच ना सके इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह, तुलसी कुमार, अमाल मलिक हैं। गाना नंबर दो दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत इस गाने के गायकार अंकित तिवारी और अरिजीत सिंह हैं। गाना नंबर तीन मेरा ना चन्नू इस गाने के गायकार ब्रजेश शांडिल्य, दिव्या कुमार और अमाल मलिक हैं। गाना नंबर चार तू भला जिस इस गाने को के के ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर पाँच सोच ना सके एकल संस्करण इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह हैं। दोस्तों हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Airlift मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Airlift फिल्म। Airlift एक 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की Drama Thriller फिल्म है, जिसका निर्देशन राजा कृष्ण मेनन ने किया है, जिसमें Akshay Kumar और Nimrat Kaur ने अभिनय किया है, जो रंजीत कात्याल कुमार द्वारा अभिनीत का अनुसरण करता है, जो कुवैत आधारित व्यवसायी है, क्योंकि वह कुवैत में रहने वाले भारतीयों की निकासी करता है। सद्दाम हुसैन के इराक द्वारा कुवैत पर आक्रमण, जो खाड़ी युद्ध की शुरुआत का कारण बना। फिल्म का निर्माण Abundantia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hariom entertainment द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। 320 मिलियन के कुल बजट पर टी सीरीज और वायकॉम 18 मोशन पिक्चर्स। कथानक कुवैत के एक मलयाली व्यवसायी मथुनी मैथ्यूज की वास्तविक जीवन की कहानी से लिया गया है। निर्देशक राजा कृष्ण मेनन द्वारा लिखित राजा कृष्ण मेनन, सुरेश नायर, राहुल नांगिया, निरितेश शाह द्वारा निर्मित निखिल आडवाणी, मोनिशा आडवाणी, अरुणा भाटिया, भूषण कुमार, गौरव नंदा, कृष्ण कुमार, विक्रम मल्होत्रा अभिनीत Akshay Kumar, Nimrat Kaur. छायांकन प्रिया सेठ द्वारा संपादित हेमंती सरकार। संगीत दिया है गाने अमान अमाल मलिक, अंकित तिवारी, पृष्ठभूमि स्कोर अरिजीत दत्ता। उत्पादन कंपनियां Eminentia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hariom entertainment, T series films, Viacom 18 motion pictures द्वारा वितरित Prateek entertainments India, V for you motion pictures international. Release की तारीख 21 जनवरी 2016, दुबई 22 जनवरी 2016, भारत। कार्यकारी समय 125 मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बजट 32 करोड़, बॉक्स ऑफिस 231 करोड़। निर्देशक मेनन ने युद्ध की पूरी घटना और कुवैत में रहने वाले भारतीयों की दुर्दशा का अध्ययन करने के बाद पटकथा लिखी थी। फिर उन्होंने मैथनी मैथ्यूज पर आधारित चरित्र की भूमिका के लिए Akshay Kumar से संपर्क किया। उन्होंने हरिओम एंटरटेनमेंट के अपने बैनर के तहत अभिनय और निर्माण करने के लिए सहमति व्यक्त की। कुमार ने बताया कि उनका 80% लाभ हिस्सा है फिल्म के बजट में शामिल होगा और।
वह फीस नहीं लेंगे। फिल्मांकन फरवरी 2015 में शुरू हुआ। फिल्म का पहला शेड्यूल रास अल खैमा में अल हमरा पैलेस बीच रिज़ॉर्ट में कथित तौर पर शूट किया गया था। 1990 के दौरान कुवैत को चित्रित करने के लिए सेट को फिर से बनाया गया था। फिल्म की शूटिंग उज्जैन, भुज और राजस्थान सहित कई स्थानों पर की गई थी। कुमार ने फिल्म को बढ़ावा देने के लिए उड़ान कंपनी एयर इंडिया के साथ सहयोग किया, जिसका युद्ध के दौरान रिकॉर्ड तोड़ संख्या में भारतीयों को निकालने में बड़ा योगदान था। 22 जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस सप्ताहांत के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाज़ारों में 2.28 मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। बाईस जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाज़ारों में 2.28 मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। उन्नीस सौ नब्बे में भारतीय प्रवासी रंजीत कात्याल Akshay Kumar एक सफल कुवैत आधारित व्यवसायी है जो कुवैत सिटी और बगदाद में अधिकारियों के साथ बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और अपनी पत्नी अमृता Nimrat Kaur उनकी बेटी सिमू के साथ एक खुशहाल घर बनाता है। वह खुद को कुवैती कहता है और अक्सर भारतीयों के प्रति उपहास करता है। पार्टी करने की एक रात के बाद रंजीत अपने दोस्त के एक फ़ोन कॉल से जाग गया और उसे खबर मिली कि इराक और कुवैत के बीच बातचीत विफल हो गई है और इराकी सैनिकों ने कुवैत पर आक्रमण कर दिया है। अगली सुबह रंजीत को पता चलता है कि कुवैत सिटी पर अब इराकी सेना का कब्जा है। रंजीत और नायर उनके ड्राइवर बाहर जाते हैं और अपने परिवार को लेने और कुवैत छोड़ने के प्रयास में भारतीय।
दूतावास जाते हैं। उन्हें इराकी सैनिकों द्वारा एक चौकी पर रोक दिया जाता है और असमंजस्य के बीच नायर को गोली मार दी जाती है। एक हैरान रंजीत को फिर अमीर के महल में ले जाया जाता है, जहां उनकी मुलाकात इराकी रिपब्लिकन गार्ड के अधिकारी मेजर खलाफ बिन जायद Inaamulhaq, जो बताता है कि वह वही था जिसने पहले चेक पॉइंट तक खींच लिया था और रंजीत को नुकसान होने से रोका था। मेजर खलाफ, जो रणजीत की इराक यात्रा से जानता है, उसे डांटता है, लेकिन सैनिकों से रणजीत और उसके परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए अपनी व्यक्तिगत मित्रता बढ़ाता है। वहाँ से रंजीत भारतीय दूतावास जाता है, जहाँ उसे पता चलता है कि कुवैती सरकार निर्वासन में भाग गई है। कुवैत में लगभग एक सौ सत्तर हज़ार भारतीय शरणार्थी के रूप में फंसे हुए हैं। इराकी सेना कुवैत के माध्यम से आगे बढ़ना जारी रखती है और रंजीत की हवेली पर इराकी सैनिकों द्वारा छापा मारा जाता है, लेकिन उसकी पत्नी और बच्चे अपने कार्यालय से भागने का प्रबंधन करते हैं। रंजीत ने अपने दोस्तों को एक साथ काम करने के लिए मना लिया और उन्होंने मेजर खलाफ की अनुमति से लगभग 500 भारतीयों के लिए एक अस्थायी शिविर स्थापित किया। अमृता ने रंजीत से अपने ही परिवार को निकालने के लिए अपने लाभ का उपयोग करने का आग्रह किया, लेकिन रंजीत, जो आमतौर पर सिर्फ अपने लिए देखता था, का हृदय परिवर्तित परिवर्तन होता परिवर्तन प्रतीत होता है। वह रहने और अन्य भारतीयों को कुवैत छोड़ने में मदद करने का फैसला करता है। रंजीत को पता चलता है कि कुवैत में भारतीय दूतावास को खाली कर दिया गया है और नई दिल्ली में भारतीय विदेश मंत्रालय को फ़ोन करता है, जहां वह संयुक्त सचिव संजीव जोली संजीव कोहली Kumud Mishra के पास पहुंचता है और निकासी के लिए व्यवस्था करने के लिए कहता है। बाद में शिविर को इराकी सैनिकों द्वारा लूट लिया गया और कुछ शरणार्थियों को परेशान किया गया। रंजीत मेजर खलाफ के पास जाता है और उससे इस बारे में बात करता है, जिसके लिए मेजर ने अपनी माफ़ी मांगी और यह भी खुलासा किया कि राष्ट्रपति सद्दाम ने पहले ही भारतीयों को कुवैत छोड़ने की अनुमति दे दी है, लेकिन समस्या यह है कि उनके पास ऐसा करने का कोई रास्ता नहीं है। रंजीत कुवैत से सुरक्षित बाहर निकलने के लिए बातचीत करने की कोशिश करने के लिए बगदाद जाता है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एकमात्र शेष विकल्प इराकी विदेश मंत्री तारिक अजीज़ सहायक सिद्ध होता है। वह खुलासा करता है कि एक भारतीय व्यापारी जहाज़ विभिन्न आपूर्तियों के साथ इराक पहुंचने वाला है और भारतीय शरणार्थियों को जहाज़ पर जाने की अनुमति देता है। हालांकि बाद में रंजीत को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध की खबर मिली और।
और जहाज़ों को इराक में प्रवेश करने या छोड़ने से रोक दिया गया, प्रभावी रूप से बाहर निकलने की उनकी उम्मीदों को कुचल दिया। इस बीच कोहली कुछ सोचता है, लेकिन जब उनके माता पिता उनके पिता अरुण बाली भारत के विभाजन के दौरान उनकी दुख की कहानी सुनाते हैं तो कोहली सक्रिय रूप से रंजीत की मदद करने के लिए प्रेरित होते हैं। वह कुवैत में एक सौ सत्तर हज़ार भारतीयों की निकासी का नेतृत्व करने के लिए राष्ट्रीय एयरलाइन एयर इंडिया से संपर्क करता है और अम्मान जॉर्डन में भारतीय दूतावास प्राप्त करता है। परमिट जारी करने के लिए। जैसे ही भारतीय कुवैत छोड़ते हैं, रंजीत एक और चौकी पर आता है जहां उसका सामना शत्रुतापूर्ण इराकी सैनिकों से होता है जो पासपोर्ट या आईडी के अभाव में अमृता को मारने की धमकी देते हैं। रंजीत और सैनिकों के बीच झड़प हो जाती है, जिसके बाद रंजीत के काफिले के लोग आगे आते हैं और इराकी सैनिकों को पर भारी पड़ते हैं। रंजीत उन्हें रहने देता है और काफिला गुजर जाता है। वे जॉर्डन पहुंचते हैं, जहां एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस के विमान आते हैं, शरणार्थियों को वापस भारत भेजेंगे। भारतीय रंजीत को सलाम करते हैं क्योंकि वे उन विमानों में सवार होते हैं जो उन्हें घर ले जाएंगे। हालांकि रंजीत भारतीयों के प्रति अपने रवैये के लिए दोषी महसूस करने लगता है क्योंकि वह भारतीय तिरंगे को देखता है। फिल्म रंजीत के संकेत के साथ समाप्त होती है कि वह हमेशा मानता था कि भारत ने कभी भी अपने नागरिकों के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन देश द्वारा बचाए जाने के बाद उसने अब और बहुत से भारतीयों ने त्याग दिया था। वह भविष्य में फिर कभी ऐसा नहीं कह सकता। फेंकना रंजीत कात्याल के रूप में Akshay Kumar, मैथुनी मैथ्यूज पर आधारित मैरी मैथ्यूज पर आधारित अमृता कात्याल के रूप में Nimrat Kaur, मेजर खलफ बिन जायद के रूप में इनाम Inaamulhaq, अमृतपाल के रूप में Avtar Gill, तस्नीम के रूप में Feryna Wazheir, Purab Kohli इब्राहिम दुरानी के रूप में, जॉर्ज कुट्टी के रूप में Prakash Belawadi, ब्रज के रूप में Pawan Chopra, कुवैत में भारतीय राजदूत जॉर्ज कुट्टी की पत्नी दीप्ति जयराजन के रूप में Lena, Kumud Mishra विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव संजीव कोहली के रूप में बाऊजी कोहली के पिता के रूप में अरुण बाली कुरियन के रूप में Ninad Kamat, Nissar Khan अशोक के रूप में Kaizaad Kotwal, बहराम पूनावाला के रूप में मेहर पूनावाला के रूप में Gunjan Malhotra, सुरेंद्र पाल विदेश मंत्री संजय भाटिया अम्मान ने भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में।
राजेश जैस इराक में भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में, रीता के रूप में जेनिफर मिस्त्री बंसीवाल, अमृता की घरेलू सहायिका परवीन कौर, अशोक की पत्नी और अमृता कात्याल की दोस्त के रूप में, प्रीति के रूप में Pooja Nair. गीत संगीत विमान सेवा द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम अमाल मलिक और अंकित तिवारी, मुक्त चौबीस दिसंबर 2015। Studio T T Series studio शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक लंबाई बाईस सोलह, भाषा Hindi, label T Series. Airlift के लिए साउंड ट्रैक अमाल मलिक द्वारा रचित था। केवल एक गीत दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत नोट किया गया और गीत कुमार द्वारा लिखे गए थे। पहला गाना सोच ना सके सत्रह दिसंबर 2015 को टी सीरीज़ के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर जारी किया गया था। पूर्ण साउंड ट्रैक एल्बम जिसमें पांच गाने शामिल हैं चौबीस दिसंबर 2015 को जारी किया गया था। संगीत अधिकार टी सीरीज़ द्वारा अधिकृत किए गए हैं। गीत दिल चीज़ तुझे दे दी काफ़ी हद तक अल्जीरियाई गायक खालिद के 1990 के दशक के हिट गीत दीदी से प्रेरित है। गाने की प्रेरणा न्यूज़ अट्ठारह ने दी है। गाना गाना नंबर एक सोच ना सके, इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह, तुलसी कुमार, अमाल मलिक हैं। गाना नंबर दो दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत, इस गाने के गायकार अंकित तिवारी और अरिजीत सिंह हैं। गाना नंबर तीन मेरा नाचन नू, इस गाने के गायकार ब्रजेश शांडिल्य, दिव्या कुमार और अमाल मलिक हैं। गाना नंबर चार तू भला जिस, इस गाने को के के ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर पाँच सोच ना सके एकल संस्करण, इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Airlift मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Airlift फिल्म। Airlift एक 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की Drama Thriller फिल्म है, जिसका निर्देशन राजा कृष्ण मेनन ने किया है, जिसमें Akshay Kumar और Nimrat Kaur ने अभिनय किया है, जो रंजीत कात्याल कुमार द्वारा अभिनीत का अनुसरण करता है, जो कुवैत आधारित व्यवसायी है, क्योंकि वह कुवैत में रहने वाले भारतीयों की निकासी करता है।
सद्दाम हुसैन के इराक द्वारा कुवैत पर आक्रमण, जो खाड़ी युद्ध की शुरुआत का कारण बना। फिल्म का निर्माण Abundantia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hari Om entertainment द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। 320 मिलियन के कुल बजट पर टी सीरीज़ और वायकॉम 18 मोशन पिक्चर्स। कथानक कुवैत के एक मलयाली व्यवसायी मथुनी मैथ्यूज की वास्तविक जीवन की कहानी से लिया गया है। निर्देशक राजा कृष्ण मेनन द्वारा लिखित राजा कृष्ण मेनन, सुरेश नायर, राहुल नांगिया, निरितेश शाह द्वारा निर्मित निखिल आडवाणी, मोनिशा आडवाणी, अरुणा भाटिया, भूषण कुमार, गौरव नंदा, कृष्ण कुमार, विक्रम मल्होत्रा, अभिनीत Akshay Kumar, Nimrat Kaur. छायांकन प्रिया सेठ द्वारा संपादित हेमंती सरकार। संगीत दिया है गाने अमान अमाल मलिक, अंकित तिवारी, पृष्ठभूमि स्कोर अरिजीत दत्ता। उत्पादन कंपनियाँ Eminentia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hari Om entertainment, T series films, Viacom अट्ठारह मोशन पिक्चर्स द्वारा वितरित Prateek entertainments India, V for you motion pictures international. Release की तारीख इक्कीस जनवरी 2016, दुबई 22 जनवरी 2016, भारत। कार्यकारी समय 125 मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। बजट बत्तीस करोड़, बॉक्स ऑफिस दो सौ इकतीस करोड़। निर्देशक मेनन ने युद्ध की पूरी घटना और कुवैत में रहने वाले भारतीयों की दुर्दशा का अध्ययन करने के बाद पटकथा लिखी थी। फिर उन्होंने मैथनी मैथ्यूज पर आधारित चरित्र की भूमिका के लिए Akshay Kumar से संपर्क किया। उन्होंने हरिओम एंटरटेनमेंट के अपने बैनर के तहत अभिनय और निर्माण करने के लिए सहमति व्यक्त की। कुमार ने बताया कि उनका 80 परसेंट लाभ हिस्सा है। फिल्म के बजट में शामिल होगा और वह फीस नहीं लेंगे। फिल्मांकन फरवरी 2015 में शुरू हुआ। फिल्म का पहला शेड्यूल रास अल खैमा में Al Hamra palace beach resort में कथित तौर पर शूट किया गया था। 1990 के दौरान कुवैत को चित्रित करने के लिए सेट को फिर से बनाया गया था। फिल्म की शूटिंग उज्जैन, भुज और राजस्थान सहित कई स्थानों पर की गई थी। कुमार ने फिल्म को बढ़ावा देने के लिए उड़ान कंपनी एयर इंडिया के साथ सहयोग किया, जिसका युद्ध के दौरान रिकॉर्ड तोड़ संख्या में भारतीयों को निकालने में बड़ा योगदान था। 22 जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस सप्ताहांत के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। बाईस जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। उन्नीस सौ नब्बे में भारतीय प्रवासी रंजीत कात्याल Akshay Kumar एक सफल कुवैत आधारित व्यवसायी है जो कुवैत सिटी और बगदाद में अधिकारियों के साथ बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और अपनी पत्नी अमृता Nimrat Kaur उनकी बेटी सिमू के साथ एक खुशहाल घर बनाता है। वह खुद को कुवैती कहता है और अक्सर भारतीयों के प्रति उपहास करता है। पार्टी करने की एक रात के बाद रंजीत अपने दोस्त के एक फ़ोन कॉल से जाग गया और उसे खबर मिली कि इराक और कुवैत के बीच बातचीत विफल हो गई है और इराकी सैनिकों ने कुवैत पर आक्रमण कर दिया है। अगली सुबह रंजीत को पता चलता है कि कुवैत सिटी पर अब इराकी सेना का कब्जा है। रंजीत और नायर उनके ड्राइवर बाहर जाते हैं और अपने परिवार को लेने और कुवैत छोड़ने के प्रयास में भारतीय दूतावास जाते हैं। उन्हें इराकी सैनिकों द्वारा एक चौकी पर रोक दिया जाता है और असमंजस के बीच नायर को गोली मार दी जाती है। एक हैरान रंजीत को फिर अमीर के महल में ले जाया जाता है, जहां उनकी मुलाकात इराकी रिपब्लिकन गार्ड के अधिकारी मेजर खलाफ बिन जायद Inaamulhaq, जो बताता है कि वह वही था जिसने पहले चेक पॉइंट तक खींच लिया था और रंजीत को नुकसान होने से रोका था। मेजर खलफ, जो रणजीत की इराक यात्रा से जानता है, उसे डांटता है, लेकिन सैनिकों से रणजीत और उसके परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए अपनी व्यक्तिगत मित्रता बढ़ाता है। वहां से रंजीत भारतीय दूतावास जाता है, जहां उसे पता चलता है कि कुवैती सरकार निर्वासन में भाग गई है। कुवैत में लगभग एक सौ सत्तर हज़ार भारतीय अब शरणार्थी के रूप में फंसे हुए हैं। इराकी।
सेना कुवैत के माध्यम से आगे बढ़ना जारी रखती है और रंजीत की हवेली पर इराकी सैनिकों द्वारा छापा मारा जाता है, लेकिन उसकी पत्नी और बच्चे अपने कार्यालय से भागने का प्रबंधन करते हैं। रंजीत ने अपने दोस्तों को एक साथ काम करने के लिए मना लिया और उन्होंने मेजर खलाफ की अनुमति से लगभग 500 भारतीयों के लिए एक अस्थायी शिविर स्थापित किया। अमृता ने रंजीत से अपने ही परिवार को निकालने के लिए अपने लाभ का उपयोग करने का आग्रह किया, लेकिन रंजीत, जो आमतौर पर सिर्फ अपने लिए देखता था, का हृदय परिवर्तित परिवर्तन होता परिवर्तन प्रतीत होता है। वह रहने और अन्य भारतीयों को कुवैत छोड़ने में मदद करने का फैसला करता है। रंजीत को पता चलता है कि कुवैत में भारतीय दूतावास को खाली कर दिया गया है और नई दिल्ली में भारतीय विदेश मंत्रालय को फ़ोन करता है, जहां वह संयुक्त सचिव संजीव जोली संजीव कोहली Kumud Mishra के पास पहुंचता है और निकासी के लिए व्यवस्था करने के लिए कहता है। बाद में शिविर को इराकी सैनिकों द्वारा लूट लिया गया और कुछ शरणार्थियों को परेशान किया गया। रंजीत मेजर खलाफ के पास जाता है और उससे इस बारे में बात करता है, जिसके लिए मेजर ने अपनी माफ़ी मांगी और यह भी खुलासा किया कि राष्ट्रपति सद्दाम ने पहले ही भारतीयों को कुवैत छोड़ने की अनुमति दे दी है, लेकिन समस्या यह है कि उनके पास ऐसा करने का कोई रास्ता नहीं है। रंजीत कुवैत से सुरक्षित बाहर निकलने के लिए बातचीत करने की कोशिश करने के लिए बगदाद जाता है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एकमात्र शेष विकल्प इराकी विदेश मंत्री तारिक अजीज़ सहायक सिद्ध होता है। वह खुलासा करता है कि एक भारतीय व्यापारी जहाज़ विभिन्न आपूर्तियों के साथ इराक पहुंचने वाला है और भारतीय शरणार्थियों को जहाज़ पर जाने की अनुमति देता है। हालांकि बाद में रंजीत को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध की खबर मिली और और जहाज़ों को इराक में प्रवेश करने या छोड़ने से रोक दिया गया, प्रभावी रूप से बाहर निकलने की उनकी उम्मीदों को कुचल दिया। इस बीच कोहली कुछ सोचता है, लेकिन जब उनके माता पिता उनके पिता अरुण बाली भारत के विभाजन के दौरान उनकी दुख की कहानी सुनाते हैं तो कोहली सक्रिय रूप से रंजीत की मदद करने के लिए प्रेरित होते हैं। वह कुवैत में एक सौ सत्तर हज़ार भारतीयों की निकासी का नेतृत्व करने के लिए राष्ट्रीय एयरलाइन एयर इंडिया से संपर्क करता है और अम्मान, जॉर्डन में भारतीय दूतावास प्राप्त करता है। परमिट जारी करने के लिए। जैसे ही भारतीय कुवैत छोड़ते हैं, रंजीत एक और चौकी पर आता है, जहां उसका सामना शत्रुतापूर्ण इराकी सैनिकों से होता है, जो पासपोर्ट या आईडी के अभाव में अमृता को मारने की धमकी देते हैं। रंजीत और सैनिकों के बीच झड़प हो जाती है, जिसके बाद रंजीत के काफिले के लोग आगे आते हैं और इराकी सैनिकों को पर भारी पड़ते हैं। रंजीत उन्हें रहने देता है और काफिला गुजर जाता है।
वे जॉर्डन पहुंचते हैं, जहां एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस के विमान आते हैं, शरणार्थियों को वापस भारत भेजेंगे। भारतीय रंजीत को सलाम करते हैं क्योंकि वे उन विमानों में सवार होते हैं जो उन्हें घर ले जाएंगे। हालांकि रंजीत भारतीयों के प्रति अपने रवैये के लिए दोषी महसूस करने लगता है। क्योंकि वह भारतीय तिरंगे को देखता है। फिल्म रंजीत के संकेत के साथ समाप्त होती है कि वह हमेशा मानता था कि भारत ने कभी भी अपने नागरिकों के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन देश द्वारा बचाए जाने के बाद उसने अब और बहुत से भारतीयों ने त्याग दिया था। वह भविष्य में फिर कभी ऐसा नहीं कह सकता। फेंकना रंजीत कात्याल के रूप में Akshay Kumar, मैथुनी मैथ्यूज पर आधारित मैरी मैथ्यूज पर आधारित अमृता कात्याल के रूप में Nimrat Kaur, मेजर खलफ बिन जायद के रूप में इनाम Inaamulhaq, अमृतपाल के रूप में Avtar Gill, तस्नीम के रूप में Feryna Wazheir, Purab Kohli इब्राहिम दुरानी के रूप में, जॉर्ज कुट्टी के रूप में Prakash Belawadi, ब्रज के रूप में Pawan Chopra, कुवैत में भारतीय राजदूत जॉर्ज कुट्टी की पत्नी दीप्ति जयराजन के रूप में Lena, Kumud Mishra विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव संजीव कोहली के रूप में बाऊजी कोहली के पिता के रूप में अरुण बाली कुरियन के रूप में Ninad Kamat, Nissar Khan अशोक के रूप में Kaizaad Kotwal, बहराम पूनावाला के रूप में मेहर पूनावाला के रूप में Gunjan Malhotra, सुरेंद्र पाल विदेश मंत्री संजय भाटिया अम्मान ने भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में राजेश जैस इराक में भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में रीता के रूप में जेनिफर मिस्त्री बंसीवाल अमृता की घरेलू सहायिका परवीन कौर अशोक की पत्नी और अमृता कात्याल की दोस्त के रूप में प्रीति के रूप में Pooja Nair. गीत संगीत विमान सेवा द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम अमान मलिक और अंकित तिवारी मुक्त चौबीस दिसंबर 2015। Studio T T Series studio शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक लंबाई बाईस सोलह भाषा Hindi label T Series Airlift के लिए साउंड ट्रैक अमाल मलिक द्वारा रचित था। केवल एक गीत दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत नोट किया गया और गीत कुमार द्वारा लिखे गए थे। पहला गाना सोच ना सके सत्रह दिसंबर 2015 को टी सीरीज़ के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर जारी किया गया था। पूर्ण साउंड ट्रैक एल्बम जिसमें पांच गाने शामिल हैं चौबीस दिसंबर 2015 को जारी किया गया था। संगीत अधिकार टी सीरीज़ द्वारा अधिकृत किए गए हैं। गीत दिल चीज़ तुझे दे दी काफ़ी हद तक अल्जीरियाई गायक खालिद के 1990 के दशक के हिट गीत दीदी से प्रेरित है। गाने की प्रेरणा न्यूज़ अट्ठारह ने दी है। गाना गाना नंबर एक, सोच ना सके। इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह, तुलसी कुमार, अमाल मलिक हैं। गाना नंबर दो, दिल चीज़ तुझे दे दी, अंकित तिवारी द्वारा संगीत। इस गाने के गायकार अंकित तिवारी और अरिजीत सिंह हैं। गाना नंबर तीन, मेरा नाचन नू। इस गाने के गायकार ब्रजेश शांडिल्य, दिव्या कुमार और अमाल मलिक हैं। गाना नंबर चार, तू भला जिस। इस गाने को के के ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर पाँच, सोच ना सके एकल संस्करण। इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह हैं। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Airlift मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाली सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Airlift फिल्म। Airlift एक 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की Drama Thriller फिल्म है, जिसका निर्देशन राजा कृष्ण मेनन ने किया है, जिसमें Akshay Kumar और Nimrat Kaur ने अभिनय किया है, जो रंजीत कात्याल कुमार द्वारा अभिनीत का अनुसरण करता है, जो कुवैत आधारित व्यवसायी है, क्योंकि वह कुवैत में रहने वाले भारतीयों की निकासी करता है। सद्दाम हुसैन के इराक द्वारा कुवैत पर आक्रमण, जो खाड़ी युद्ध की शुरुआत का कारण बना। फिल्म का निर्माण Abundantia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hariom entertainment द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। 320 मिलियन के कुल बजट पर टी सीरीज और वायकॉम 18 मोशन पिक्चर्स। कथानक कुवैत के एक मलयाली व्यवसायी मथुनी मैथ्यूज की वास्तविक जीवन की कहानी से लिया गया है। निर्देशक राजा कृष्ण मेनन द्वारा लिखित राजा कृष्ण मेनन, सुरेश नायर, राहुल नांगिया, निरितेश शाह द्वारा निर्मित निखिल आडवाणी, मोनिशा आडवाणी, अरुणा भाटिया, भूषण कुमार, गौरव नंदा, कृष्ण कुमार, विक्रम मल्होत्रा, अभिनीत Akshay Kumar, Nimrat Kaur. छायांकन प्रिया सेठ द्वारा संपादित हेमंती सरकार। संगीत दिया है गाने अमान अमाल मलिक, अंकित तिवारी, पृष्ठभूमि स्कोर अरिजीत दत्ता।
उत्पादन कंपनियाँ Eminentia entertainment, K for good films, Emmay entertainment, Hariom entertainment, T series films, Viacom अट्ठारह मोशन पिक्चर्स द्वारा वितरित Prateek entertainments India, V for you motion pictures international. Release की तारीख इक्कीस जनवरी 2016, दुबई 22 जनवरी 2016, भारत। कार्यकारी समय 125 मिनट। देश भारत। भाषा हिंदी। बजट बत्तीस करोड़। बॉक्स ऑफिस दो सौ इकतीस करोड़। निर्देशक मेनन ने युद्ध की पूरी घटना और कुवैत में रहने वाले भारतीयों की दुर्दशा का अध्ययन करने के बाद पटकथा लिखी थी। फिर उन्होंने मैथनी मैथ्यूज पर आधारित चरित्र की भूमिका के लिए Akshay Kumar से संपर्क किया। उन्होंने हरिओम एंटरटेनमेंट के अपने बैनर के तहत अभिनय और निर्माण करने के लिए सहमति व्यक्त की। कुमार ने बताया कि उनका 80 परसेंट लाभ हिस्सा है। फिल्म के बजट में शामिल होगा और वह फीस नहीं लेंगे। फिल्मांकन फरवरी 2015 में शुरू हुआ। फिल्म का पहला शेड्यूल रास अल खैमा में Al Hamra palace beach resort में कथित तौर पर शूट किया गया था। 1990 के दौरान कुवैत को चित्रित करने के लिए सेट को फिर से बनाया गया था। फिल्म की शूटिंग उज्जैन, भुज और राजस्थान सहित कई स्थानों पर की गई थी। कुमार ने फिल्म को बढ़ावा देने के लिए उड़ान कंपनी एयर इंडिया के साथ सहयोग किया, जिसका युद्ध के दौरान रिकॉर्ड तोड़ संख्या में भारतीयों को निकालने में बड़ा योगदान था। 22 जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस सप्ताहांत के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है। बाईस जनवरी 2016 को गणतंत्र दिवस के मौके पर Airlift दुनिया भर में नाटकीय रूप से खुली। फिल्म को आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली। फिल्म के मजबूत लेखन, पैमाने, संपादन, छायांकन की प्रशंसा की और Akshay Kumar को उनके अभिनय के लिए बड़ी सराहना मिली। उन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनों में से एक कहा। फिल्म एक व्यावसायिक सफलता थी। यह भारतीय और साथ ही विदेशों में बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर के रूप में उभरी। Airlift ने वैश्विक बाजारों में दो पॉइंट अट्ठाईस मिलियन से अधिक की कमाई की। फिल्म को 2016 के भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के भारतीय पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है।
उन्नीस सौ नब्बे में भारतीय प्रवासी रंजीत कात्याल Akshay Kumar एक सफल कुवैत आधारित व्यवसायी है जो कुवैत सिटी और बगदाद में अधिकारियों के साथ बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और अपनी पत्नी अमृता Nimrat Kaur उनकी बेटी सिमू के साथ एक खुशहाल घर बनाता है। वह खुद को कुवैती कहता है और अक्सर भारतीयों के प्रति उपहास करता है। पार्टी करने की एक रात के बाद रंजीत अपने दोस्त के एक फ़ोन कॉल से जाग गया और उसे खबर मिली कि इराक और कुवैत के बीच बातचीत विफल हो गई है और इराकी सैनिकों ने कुवैत पर आक्रमण कर दिया है। अगली सुबह रंजीत को पता चलता है कि कुवैत सिटी पर अब इराकी सेना का कब्जा है। रंजीत और नायर उनके ड्राइवर बाहर जाते हैं और अपने परिवार को लेने और कुवैत छोड़ने के प्रयास में भारतीय दूतावास जाते हैं। उन्हें इराकी सैनिकों द्वारा एक चौकी पर रोक दिया जाता है और असमंजस्य के बीच नायर को गोली मार दी जाती है। एक हैरान रंजीत को फिर अमीर के महल में ले जाया जाता है, जहां उनकी मुलाकात इराकी रिपब्लिकन गार्ड के अधिकारी मेजर खलाफ बिन जायद Inaamulhaq, जो बताता है कि वह वही था जिसने पहले चेक पॉइंट तक खींच लिया था और रंजीत को नुकसान होने से रोका था। मेजर खलाफ, जो रणजीत की इराक यात्रा से जानता है, उसे डांटता है, लेकिन सैनिकों से रणजीत और उसके परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए अपनी व्यक्तिगत मित्रता बढ़ाता है। वहां से रंजीत भारतीय दूतावास जाता है, जहां उसे पता चलता है कि कुवैती सरकार निर्वासन में भाग गई है। कुवैत में लगभग एक सौ सत्तर हज़ार भारतीय अब शरणार्थी के रूप में फंसे हुए हैं। इराकी सेना कुवैत के माध्यम से आगे बढ़ना जारी रखती है और रंजीत की हवेली पर इराकी सैनिकों द्वारा छापा मारा जाता है, लेकिन उसकी पत्नी और बच्चे अपने कार्यालय से भागने का प्रबंधन करते हैं। रंजीत ने अपने दोस्तों को एक साथ काम करने के लिए मना लिया और उन्होंने मेजर खलाफ की अनुमति से लगभग 500 भारतीयों के लिए एक अस्थायी शिविर स्थापित किया। अमृता ने रंजीत से अपने ही परिवार को निकालने के लिए अपने लाभ का उपयोग करने का आग्रह किया, लेकिन रंजीत, जो आमतौर पर सिर्फ अपने लिए देखता था, का हृदय परिवर्तित परिवर्तन होता परिवर्तन प्रतीत होता है। वह रहने और अन्य भारतीयों को कुवैत छोड़ने में मदद करने का फैसला करता है। रंजीत को पता चलता है कि कुवैत में भारतीय दूतावास को खाली कर दिया गया है और नई दिल्ली में भारतीय विदेश मंत्रालय को फ़ोन करता है, जहां वह संयुक्त सचिव संजीव जोली संजीव कोहली Kumud Mishra के पास पहुंचता है और निकासी के लिए व्यवस्था करने के लिए कहता है। बाद में शिविर को इराकी सैनिकों द्वारा लूट लिया गया और कुछ शरणार्थियों को परेशान किया गया।
रंजीत मेजर खलाफ के पास जाता है और उससे इस बारे में बात करता है, जिसके लिए मेजर ने अपनी माफ़ी मांगी और यह भी खुलासा किया कि राष्ट्रपति सद्दाम ने पहले ही भारतीयों को कुवैत छोड़ने की अनुमति दे दी है, लेकिन समस्या यह है कि उनके पास ऐसा करने का कोई रास्ता नहीं है। रंजीत कुवैत से सुरक्षित बाहर निकलने के लिए बातचीत करने की कोशिश करने के लिए बगदाद जाता है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एकमात्र शेष विकल्प इराकी विदेश मंत्री तारिक अजीज़ सहायक सिद्ध होता है। वह खुलासा करता है कि एक भारतीय व्यापारी जहाज़ विभिन्न आपूर्तियों के साथ इराक पहुंचने वाला है और भारतीय शरणार्थियों को जहाज़ पर जाने की अनुमति देता है। हालांकि बाद में रंजीत को संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध की खबर मिली और और जहाज़ों को इराक में प्रवेश करने या छोड़ने से रोक दिया गया, प्रभावी रूप से बाहर निकलने की उनकी उम्मीदों को कुचल दिया। इस बीच कोहली कुछ सोचता है, लेकिन जब उनके माता पिता उनके पिता अरुण बाली भारत के विभाजन के दौरान उनकी दुख की कहानी सुनाते हैं तो कोहली सक्रिय रूप से रंजीत की मदद करने के लिए प्रेरित होते हैं। वह कुवैत में एक सौ सत्तर हज़ार भारतीयों की निकासी का नेतृत्व करने के लिए राष्ट्रीय एयरलाइन एयर इंडिया से संपर्क करता है और अम्मान, जॉर्डन में भारतीय दूतावास प्राप्त करता है परमिट जारी करने के लिए। जैसे ही भारतीय कुवैत छोड़ते हैं, रंजीत एक और चौकी पर आता है जहां उसका सामना शत्रुतापूर्ण इराकी सैनिकों से होता है जो पासपोर्ट या आईडी के अभाव में अमृता को मारने की धमकी देते हैं। रंजीत और सैनिकों के बीच झड़प हो जाती है, जिसके बाद रंजीत के काफिले के लोग आगे आते हैं और इराकी सैनिकों को पर भारी पड़ते हैं। रंजीत उन्हें रहने देता है और काफिला गुजर जाता है। वे जॉर्डन पहुंचते हैं, जहां एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस के विमान आते हैं, शरणार्थियों को वापस भारत भेजेंगे। भारतीय रंजीत को सलाम करते हैं क्योंकि वे उन विमानों में सवार होते हैं जो उन्हें घर ले जाएंगे। हालांकि रंजीत भारतीयों के प्रति अपने रवैये के लिए दोषी महसूस करने लगता है क्योंकि वह भारतीय तिरंगे को देखता है। फिल्म रंजीत के संकेत के साथ समाप्त होती है कि वह हमेशा मानता था कि भारत ने कभी भी अपने नागरिकों के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन देश द्वारा बचाए जाने के बाद उसने अब और बहुत से भारतीयों ने त्याग दिया था। वह भविष्य में फिर कभी ऐसा नहीं कह सकता। फेंकना रंजीत कात्याल के रूप में Akshay Kumar, मैथुनी मैथ्यूज पर आधारित मैरी मैथ्यूज पर आधारित अमृता कात्याल के रूप में Nimrat Kaur, मेजर खलफ बिन जायद के रूप में इनाम Inaamulhaq, अमृतपाल के रूप में Avtar Gill, तस्नीम के रूप में Feryna Wazheir, Purab Kohli इब्राहिम दुरानी के रूप में जॉर्ज कुट्टी के रूप में Prakash Belawadi, ब्रज के रूप में Pawan Chopra, कुवैत में भारतीय राजदूत जॉर्ज कुट्टी की पत्नी दीप्ति जयराजन के रूप में Lena, Kumud Mishra विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव संजीव कोहली के रूप में बाऊजी कोहली के पिता के रूप में अरुण बाली कुरियन के रूप में Ninad Kamat, Nissar Khan अशोक के रूप में Kaizaad Kotwal, बहराम पूनावाला के रूप में मेहर पूनावाला के रूप में Gunjan Malhotra, सुरेंद्र पाल विदेश मंत्री संजय भाटिया अम्मान ने भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में राजेश जैस इराक में भारतीय दूतावास में अधिकारी के रूप में रीता के रूप में जेनिफर मिस्त्री बंसीवाल अमृता की घरेलू सहायिका परवीन कौर अशोक की पत्नी और अमृता कात्याल की दोस्त के रूप में प्रीति के रूप में Pooja Nair. गीत संगीत विमान सेवा द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम अमाल मलिक और अंकित तिवारी मुक्त 24 दिसंबर 2015। Studio T T Series studio शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक लंबाई बाईस सोलह भाषा हिंदी लेबल टी सीरीज़ Airlift के लिए साउंड ट्रैक अमाल मलिक द्वारा रचित था। केवल एक गीत दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत नोट किया गया और गीत कुमार द्वारा लिखे गए थे। पहला गाना सोच ना सके सत्रह दिसंबर 2015 को टी सीरीज़ के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर जारी किया गया था। पूर्ण साउंड ट्रैक एल्बम जिसमें पांच गाने शामिल हैं चौबीस दिसंबर 2015 को जारी किया गया था। संगीत अधिकार टी सीरीज़ द्वारा अधिकृत किए गए हैं। गीत दिल चीज़ तुझे दे दी काफ़ी हद तक अल्जीरियाई गायक खालिद के 1990 के दशक के हिट गीत दीदी से प्रेरित है। गाने की प्रेरणा न्यूज़ अट्ठारह ने दी है। गाना गाना नंबर एक सोच ना सके इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह, तुलसी कुमार, अमाल मलिक हैं। गाना नंबर दो दिल चीज़ तुझे दे दी अंकित तिवारी द्वारा संगीत इस गाने के गायकार अंकित तिवारी और अरिजीत सिंह हैं। गाना नंबर तीन मेरा ना चन्नू इस गाने के गायकार ब्रजेश शांडिल्य, दिव्या कुमार और अमाल मलिक हैं। गाना नंबर चार तू भला जिस इस गाने को के के ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर पाँच सोच ना सके एकल संस्करण इस गाने के गायकार अरिजीत सिंह हैं। दोस्तों हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।